नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ये जो आपकी सीरीज स्टार्ट हो रही है आने वाले ग्रुप डी और एनटीपीसी सीबीटी टू एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पता होना चाहिए Railway NTPC का एग्जाम है अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस से लेकर इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक। टोटल ये एग्जाम एक सौ तैंतीस शिफ्ट में सिक्सटी एट डे में कंप्लीट हुए हैं। तो इस श्रृंखला में अपन मैथ्स हो गई, रीजनिंग हो गई और जीके के सवाल जो प्रत्येक सेट में सौ सवाल पूछे गए हैं, जिसमें आपके चालीस सवाल तो जीके के हैं, साथ ही साथ तीस सवाल रीजनिंग के हैं और तीस सवाल मैथ के पूछे गए थे। तो यहाँ पर इस श्रृंखला में सारे सवाल हल सहित देखने वाले मैथ के सवाल का क्या एग्जैक्ट सॉल्यूशन होने वाला है, रीजनिंग के सवाल का। देखिए जो आपके दो हज़ार अट्ठारह में एग्जाम हुआ था, मैथ के सवाल सेम पैटर्न से पूछे गए हैं, क्योंकि अट्ठारह वाले मैंने लगभग पचास शिफ्ट आपको हल कराई थी मैथ और रीजनिंग वगैरह की। तो इसमें भी ये श्रृंखला कंटिन्यू कर रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। ये आपके पहले ही दिन जो एग्जाम हुआ था अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस को प्रथम पारी में, तो इस शिफ्ट में पूछे गए सारे सौ सवाल अपन हल सहित देखने वाले हैं। बने रहेगा वीडियो के एंड तक। ये सारे सवाल का सॉल्यूशन देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए कॉन्फिडेंस लेवल हो गया या फिर टाइम मैनेजमेंट एग्जाम में बहुत ज़्यादा अभी मायने रखता है, इन सभी के लिए प्रैक्टिस के तौर पर आपको डेली एक मॉक टेस्ट लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। मॉक टेस्ट के लिए टेस्ट बुक इसलिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। एक तो यहाँ पर आप अनलिमिटेड मॉक टेस्ट लगा सकते हो, सेकेंड है सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आप एक ही पास के अंतर्गत लगा सकते हो, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। इसमें भी यदि आप टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करते हो तो आपको एक्स्ट्रा दस प्रतिशत का और डिस्काउंट मिलने वाला है। तो इस बेहतरीन अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्लिक करके ये मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। जो भी आपके लिए सूटेबल पास है, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, साथ साथ बैंकिंग, रेलवे, डिफेंस, किसी भी एग्जाम की कर रहे हो, सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आपको एक ही पास में मिलने वाले हैं। एग्जाम में जो आपको पैटर्न या फिर डैशबोर्ड देखने को मिलता है, सेम इंटरफेस से यहाँ पर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो और टीटीजी के कूपन कोड से आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलने वाला है। तो लिंक चेक कर दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए अपन देख लेते हैं जो आपके एनटीपीसी एग्जाम के पहले ही दिन एग्जाम हुआ था अट्ठाईस दिसंबर के प्रथम सेट में, तो इस सेट में पूछे गए सारे सौ सवाल है, जिसमें रीजनिंग, मैथ और जीके के सवाल इंक्लूड रहेंगे सॉल्यूशन सहित। तो देखिएगा जो पहला सवाल है, उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे पद के साथ वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले पद से है। ये आपका दूसरा टर्म है, ये पहला टर्म है, तो दूसरे का पहले के साथ जो संबंध है वही संबंध आपका रहेगा जो आपको ज्ञात करना है उसका तीसरे पद के साथ में। ठीक है, इसमें कोई कूट वगैरह नहीं है, डायरेक्टली यहाँ पर स्पेलिंग का खेल है। लॉयर है, लॉयर का मतलब कह सकते हो वकील। वकील कहाँ पर काम करते हैं तो आप कहेंगे कोर्ट में। लॉयर है वो कोर्ट में ड्यूटी करते हैं। इसी प्रकार जो ब्यूटिशियन है वो ब्यूटी पार्लर में काम करते हैं, तो पार्लर ये करेक्ट हो जाएगा, ब्यूटिशियन है, ब्यूटी पार्लर है। इजी सवाल था, कूट का प्रयोग मत करना आप, ऐसे नहीं आप सोचने लग जाओ कि एल का स्थान बारह है, एक ए है तो बारह सी वन है, ये तो आपको कूट दिया ही नहीं है, डायरेक्टली शब्द स्पेलिंग का ही खेल है, मीनिंग का मतलब आपको निकालना था इसमें। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, वह सबसे बड़ी संख्या बताइए जिससे 155, 260, 315 को विभाजित करने पर क्रमश 5, 10 और 15 शेषफल बचेगा। देखिए ये जो टोटल 133 शिफ्ट है इसकी पीडीएफ फाइल आपको टेलीग्राम चैनल पर जल्दी 5 से 7 दिन में मिलने वाली है। तो टोटल शिफ्ट आपको फ्री में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, वहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो वह सबसे बड़ी संख्या आपको निकालनी है जिससे 155, यानी आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग ना करके, वैसे ऑप्शन से करेंगे तो इजी हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा, लेकिन मैं आपको इसका हल भी बताने वाला हूं। तो ऐसी संख्या रहेगी जो मैं एक्स मान लेता हूं, अभी एक्स मानना नहीं, लेकिन एक तरीके से आपको समझा रहा हूँ सवाल क्या कह रहा है। तो एक ऐसी सबसे बड़ी, वो भी सबसे बड़ी संख्या लेनी है जिसमें यदि आप 155 में भाग देंगे उस संख्या का, या फिर 260 में देंगे, 315 में देंगे। सबसे पहले 155 में देंगे तो आपको शेषफल रिमाइंडर है वो 5 रहेगा, 260 में देंगे तो रिमाइंडर 10 है, और 315 में देंगे तो शेषफल आपको 15 मिलने वाला है। तो ये संख्या क्या होगी, यदि आप ऑप्शन से करते हो तो सबसे पहले बड़ी संख्या से ही ट्राई कीजिएगा, यानी आप 75 से भाग देते हो 155 में तो भाग तो चला जाएगा, दो बार जाएगा तो आपका शेषफल 5 रह जाएगा। लेकिन आप 260 में देंगे 75 का, तो 75 का यदि तीन बार देंगे तो 225 आ जाएगा। उस केस में आपके पास रिमाइंडर है वो ज़्यादा रह रहा है। सेकंड केस में आपको 10 चाहिए तो 75 तो हो ही नहीं सकता। सबसे बड़ी संख्या लेनी है तो 75 के बाद बड़ी संख्या 50 आ रही है, आप 50 से ट्राई करेंगे तो आपका एग्जैक्ट भाग चला जाएगा। 50 का आप यदि 155 में देंगे तो 5 रह जाएगा, 260 में देंगे 10 और 315 में देंगे तो 15 रह जाएगा। ये तो आप ऑप्शन से कर सकते हैं। बाकी इसका लॉजिक क्या है, किस प्रकार का हल रहता है, एग्जैक्ट आप सॉल्यूशन निकालते हो। देखिए एक ऐसी संख्या आपको लेनी है जो यदि आप भाग देते हो 155 में, ठीक है, 155 में, 260 में और 315 में। मैं क्या करता हूँ, मेरे को एक ऐसी संख्या मिल जाए जो कि शेषफल बचे ही नहीं, जीरो आ जाए, तो आप कहेंगे उस केस में तो मेरे को क्या लेना पड़ेगा, इन सभी का एच सी एफ लेना पड़ेगा। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आपको निकालना पड़ेगा। कॉमन फैक्टर नहीं, एक ऐसा आपको यहाँ पर मिल जाए संख्या जो कि 155 में या फिर 260 शेषफल जीरो रहे, उस केस में आप क्या करेंगे, वैसे इस संख्या के भाग देते हो शेषफल आपको 5 मिल रहे, जीरो के लिए आपको क्या करना, 5 माइनस करना है। तो उस केस में आपके पास संख्या कौन सी निकलने वाली है, तो 5 माइनस कीजिए 155 में, आप कहेंगे 150 आ जाएगी। सेकेंड में आपको 10 शेष रह रहा है, यदि आपको जीरो शेष रखना है तो आप क्या कहेंगे, 10 माइनस करेंगे, इसमें 250 आ जाएगी एग्जैक्ट, और इसमें 15 शेष रह रहा है, जीरो रखने के लिए आप क्या करेंगे, 15 माइनस करेंगे तो 300। ये आपके पास तीन संख्याएं आ गई हैं। अब देखिए इन तीनों का मैं यदि एच सी एफ निकालता हूं तो मेरे को मिलता है, देखिए जिनको एच सी एफ भी नहीं आता तो सबसे पहले आप लॉजिकली इसको निकाल सकते हो, यानी कॉमन संख्या का भाग दीजिएगा जिसमें 150 में भी जा रहा है, 250 में भी, 300 में भी जा रहा है। तो सबसे पहले तो आप 25 से ही ट्राई कीजिएगा, बड़ी संख्या से ट्राई करेंगे तो 150 में यदि आप 25 का भाग देते हो, 150 बट्टा यदि आप 25 का करेंगे तो ये आपके 6 बार चला जाएगा, ठीक है। और 25 का 250 में देंगे तो कितनी बार चला जाएगा, तो ये 10 बार चला जाएगा, ईजी है। और फिर 25 का 300 में देंगे तो आप कहेंगे ये तो 12 बार चला जाएगा।
और अभी आप सिंपली दो का भाग दे सकते हो, तीन बार, पाँच बार और ये आपके छः बार, सभी में भाग गया, इसका मतलब ये मल्टीप्लाई ही आपका एच सी एफ हो जाएगा। ज़रूरी क्या है, इन तीनों में ही भाग जाना चाहिए, ऐसे नहीं दो में जा रहा एक में नहीं जा रहा, उस केस में फेल हो जाएगा, क्योंकि इन तीनों का ही आपको कॉमन फैक्टर निकालना जो हाईएस्ट है। तो ये निकल के आ गया है, अब भाग नहीं जा रहा है तो पच्चीस गुणा दो यानी पचास है, तो ऐसा आपके पास कॉमन फैक्टर आ गया पचास। अब पचास का यदि आप भाग देंगे एक सौ पचास में पूरा चला जाएगा, दो सौ पचास में पूरा, तीन सौ में भी पूरा चला जाएगा। तो उस केस में आपको क्या चाहिए, यहाँ पर शेषफल तो पाँच दस कब होगा, जब इसमें आपने पाँच ऐड किया, इसमें आपने दस ऐड किया, जो वास्तविक संख्या तो यही है ना, तो आपको क्या मिल गया यहाँ पर पचास वो संख्या है जिसमें यदि आप जिसको एक सौ पचास में, दो सौ पचास में, तीन सौ में भाग देते हैं तो शेषफल रिमाइंडर जीरो बचता है, क्योंकि इन सभी का कॉमन फैक्टर है। और आपको चाहिए ये शेषफल है, तो इसमें आपने पाँच ऐड घटाया तभी तो ये निकल के आई ना, जीरो शेषफल है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा। अब आप कहेंगे इतना बड़ा सॉल्यूशन, सॉल्यूशन आपको समझाने के लिए बड़ा हो रहा है, एग्जाम में आप डायरेक्टली एच सी एफ निकालना है, पाँच दस पंद्रह कम करके और एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, एक ट्रेन है वो स्टेशन ओके स्टेशन ए से स्टेशन बी की ओर पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से निकलती हैं। आधे घंटे के बाद एक अन्य ट्रेन स्टेशन बी से स्टेशन ए की ओर, तो ये मैं मान लेता हूँ स्टेशन ए हो गया, ठीक है, यहाँ पर आपका स्टेशन ये बी है। अब देखिए इनके मध्य की दूरी है, ये बाद में बताऊंगा, पहले क्या कह रहा सवाल, ए से स्टेशन बी की ओर 50 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलती है, तो एक ट्रेन यहाँ से निकल पड़ी है 50 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, ठीक है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से। अब देखिए ये क्या बोल रहा है, आधे घंटे के बाद, तो आप कहेंगे आधे घंटे में ये ट्रेन, ट्रेन है ना, ट्रेन कितनी चली है, तो स्पीड इसकी 50 किलोमीटर है और ये एक घंटे में 50 किलोमीटर चल सकती है, इसकी स्पीड का मतलब ही यही है। तो आधे घंटे में आप कहेंगे तो 25 किलोमीटर कुछ चली होगी, यहाँ तक आई होगी 25 किलोमीटर, ठीक है। अब देखिए आगे क्या कह रहा है कि एक आधे घंटे के बाद अन्य ट्रेन स्टेशन बी से स्टेशन ए की ओर प्रस्थान करती है, लेकिन जो सेकेंड ट्रेन है इसकी स्पीड है 150 किलोमीटर प्रति घंटा, ये निकलती है। दोनों स्टेशन के बीच की दूरी दो सौ सात सौ पच्चीस किलोमीटर है, तो ये मैं बता देता हूँ दोनों के मध्य की डिस्टेंस है 725 किलोमीटर हो गई। जिस स्थान पर दोनों ट्रेनें मिलती हैं उस स्थान के स्टेशन ए से दूरी क्या होगी। अब देखिए ये ट्रेन यहाँ से निकल रही है क्योंकि 25 किलोमीटर तो पहले ही चल चुकी है, जब ये स्टार्ट स्टार्ट हुई है उस समय ये ट्रेन यहाँ थी 25 किलोमीटर आगे, और अब ये ट्रेन आ रही है 150 की स्पीड से, ये जा रही है 50 की स्पीड से। अब दोनों ट्रेन क्या है, एक दूसरे के आमने सामने आ रही हैं, सेम डायरेक्शन में नहीं जा रही है। उस केस में क्या होता है आपको पता है, जो स्पीड रहती है वो दोनों की ऐड होती है, ठीक है, दोनों ही एक समान, क्योंकि जल्दी पहुंच रही है, ये भी इधर आ रही है, ये भी इधर आ रही है, इसका मतलब स्पीड आप ऐड करेंगे। जो पहले ए वाली ट्रेन की स्पीड है 50 और इस वाले की है 150, तो आप कहेंगे स्पीड अब दोनों की जो शिफ्ट कह सकते हो वो हो गई है 200 किलोमीटर प्रति घंटा। अब ये ट्रेनें कहाँ पर मिलेगी, तो सबसे पहले देख लीजिएगा अब इनके मध्य दूरी कितनी है। आपने कहा 725 तो टोटल थी, 25 ये हो गई, अब इनके मध्य दूरी है ये 700 किलोमीटर है, 700 किलोमीटर दूरी है। ट्रेन चल रही है 200 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, देख लीजिए कोई मीटर सेकंड का नहीं है, सभी में किलोमीटर घंटा किलोमीटर है, तो यहाँ पर चेंज तो आपको यूनिट करनी नहीं है। अब आपको क्या निकालना, सबसे पहले तो समय कितना लगने वाला है एक दूसरे के मिलने में। समय क्या होता है, टोटल दूरी है 700 और स्पीड है, समय क्या होता है, दूरी बटा चाल ही होता है, स्पीड है 200, तो आप कहेंगे ये जीरो चला गया, सात बट्टा दो करेंगे तो यहाँ पर जो समय निकल के आ गया आपके साढ़े तीन घंटे का समय। अब साढ़े तीन घंटे में ये ट्रेनें आपस में मिल जाएगी। इसका मतलब है जो 700 किलोमीटर दूरी है इन्होंने तय कर दी है, दोनों ने मिलकर इस साइड और इस साइड है, और आपस में जब मिलेगी वो 3.5 घंटा यानी साढ़े तीन घंटे में मिलने वाली है। अब आपको पूछा क्या है, तो आपको पूछा है जिस स्थान पर दोनों ट्रेनें मिलती हैं उस स्थान की ए से दूरी, ये डिस्टेंस आपको निकालनी है। अब आपको क्या चाहिए, जो ट्रेन ये कितनी चली है, जो शुरुआत इस साइड वाली है ना, कितनी चली है 25, तो यहाँ से स्टार्ट हुई थी, आगे वो साढ़े तीन घंटों में आप कहेंगे दोनों मिली है, तो साढ़े तीन घंटे तक तो यहाँ पर वो कहीं चली होगी, तो साढ़े तीन घंटों में वो कितनी चली है, जब उसकी स्पीड है 50 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी एक घंटे में वो 50 किलोमीटर जा सकती है, तो साढ़े तीन घंटों में कितनी जाएगी, डेढ़ सौ प्लस यहाँ पर 25 करेंगे तो डेढ़ सौ का मतलब क्या, पचास प्लस पचास प्लस पचास, यानी तीन घंटों में कितनी हो गई डेढ़ सौ, और फिर आधा घंटा है, आधा घंटे में 25 है तो एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर तो ये यहाँ तक चली है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, और 25 पहले चली थी, एक ही जब मिली है इनकी दूरी तो ज्ञात करनी, एक सौ पचहत्तर ये 25 है, तो आप कहेंगे 200 किलोमीटर इनके मध्य की डिस्टेंस हो जाएगी। I hope आपको समझ में आया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट आपके जो सवाल नंबर चार क्या कह रहा है, रूट के अंदर वैल्यू दे रखी है, सभी रूट है ऊपर नीचे, ये डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख नहीं रहे हो, रूट चौवन है, उसके बाद रूट वन ट्वेंटी फाइव, उसके बाद अंडर रूट ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई आपके हो रहा है अंडर रूट फोर्टी फाइव। अब देखिएगा सभी में रूट है तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्टली मैं रूट एक ऐसे ही लिख देता हूँ, आप डायरेक्टली सॉल्व कर दीजिएगा, क्योंकि जो आपका वर्गमूल है वो सभी के ऊपर है, ऊपर नीचे चारों तरफ। इधर है आपके 24, फिर आपके 45। अब ईजी आप इसको कट कर सकते हो। मैं क्या करता हूँ, भाग देता हूँ, नौ का भाग जा रहा है ना, नौ का भाग 45 में पाँच बार, इधर नौ का भाग चौवन में ये छः बार चला जाएगा। अब देखिए छः का भाग चौबीस में कितना बार चला जाएगा, चार बार है। पाँच का भाग एक सौ पच्चीस में पच्चीस बार है, तो पच्चीस बटा चार हो गया। अब रूट में आपको पास वैल्यू आई है पच्चीस बटा चार है, पच्चीस बटा चार, पच्चीस का वर्गमूल आपको पता है पाँच होता है, चार का वर्गमूल होता है दो, तो पाँच बटा दो है, ढाई हाफ, ये दो पॉइंट पाँच हो जाएगा। ईजी सवाल था। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं, ठीक है। ये आपका एक रीजनिंग का सवाल पूछा गया है, उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे अक्षर समूह के साथ वही संबंध है जो दूसरे अक्षर का पहले के साथ में, यानी आपके ये रिलेशन वाला एक इजी सा सवाल पूछा गया है। अब देखिए ये किस प्रकार रिलेट कर रहा है, आर के बाद क्या आ रहा है, एस आ रहा है, ठीक है, फिर आपके ए के बाद आ रहा है सी। अब देखिए कम हो रहा है, आर कितना होता है, अट्ठारह होता है, एस कितने पर होता है, एस होता है उन्नीस, सॉरी सत्रह पर, सत्रह नहीं यहाँ पर उन्नीस ही होगा, है ना, तो उन्नीस पर एस हो जाएगा। और देखिए एक बढ़ रहा, आर एस हो गया, ठीक है, ए के बाद यहाँ पर दो बढ़ा, बी हटा के सी किया है, कोई दिक्कत नहीं। और अब देखिए आपको क्या करना है, वी के बाद क्या करता है, यू आ जाएगा, सॉरी यहाँ पर वी यू डब्ल्यू, यू वी डब्ल्यू होता है ना, तो you we आया है, वी के बाद बाद आपका डब्ल्यू, क्योंकि आर के बाद एस आया है, इसका मतलब वी के बाद क्या आएगा, डब्ल्यू आ जाएगा। और इधर किस प्रकार आया है, ए के बाद सी आया, यानी बी को छोड़कर तीसरा आया है, तो यहाँ पर भी एक्स के बाद आना तो वाई चाहिए, लेकिन वाई को छोड़ना है तो आप कहेंगे जेड आ जाएगा। अब डब्ल्यू जेड किस में आ रहा है, डब्ल्यू तो सभी में आ रहा है, जेड सेकंड में आ रहा है और किसी में नहीं आ रहा। आगे आपको देखना ही नहीं है, टाइम वेस्ट नहीं करना, डायरेक्टली आपको टिक करना है ऑप्शन जो भी डब्ल्यू जेड से स्टार्ट हो रहा है। अगला सवाल देखिएगा, एक आपके यहाँ पर जीके का सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में नहीं है? बुलंद दरवाजा है, पता होना चाहिए, बहुत बार बताया मैंने आपको, फतेहपुर सीकरी जो आगरा में उत्तर प्रदेश में है, न कि दिल्ली में है। बाकी सभी यहाँ पर दिल्ली में देखने को मिलने वाले हैं। नेक्स्ट में देखिएगा, दिए गए विकल्पों में से उस शब्द का चयन करें जिसे दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। ये बिल्कुल ईजी सा बेसिक सा सवाल आप कह सकते हो। जैसे कि इसमें आप देखेंगे एच है, एच इसमें भी है, यानी इनमें से जो ये यूज़ करते हुए देखना है कौन सा वर्ड नहीं बन रहा है। देखिए इसमें एच आ गया, फिर ए भी इसमें शामिल है, टी भी है, ई भी है, तो ये तो बन रहा है। अब देखिए इसमें जी आ गया, इसमें आर आ गया, यू है, इसमें यू आ गया, उसके बाद एन देखिएगा आप, एन नहीं है, इसका मतलब ये वर्ड इससे बन ही नहीं रहा क्योंकि एन है ही नहीं। टी तो है लेकिन एन नहीं, बाकी आर ए टी आपको आर है, ए है, टी है, ई है, सब है, जी ए टी भी है, जी है, ए है, टी है, ई है, लेकिन ये एक ईजी सा स्पेलिंग का सवाल पूछा गया है, कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल देखिएगा, प्रार्थना समाज के संस्थापक है आत्माराम पांडुरंग हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिएगा, किस सिख गुरु को गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? आप कहेंगे गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की। वैसे जितने भी आपके एनटीपीसी में जीके के सवाल पूछे गए हैं, जल्दी आपको मैं टाइम दीजिएगा क्योंकि काफ़ी शिफ्ट है, वीडियो काफ़ी बड़ा आने वाला है आपको, तो उसमें जीके के सारे सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित शामिल होंगे, यानी आप कह सकते हो एक सौ तैंतीस शिफ्ट में पूछे गए सारे एक सौ तैंतीस गुणा चालीस जीके के सवाल जल्दी आपको मिलने वाला, बड़ा धमाका होगा, एक बहुत बड़ा वीडियो आ जाएगा, एक्सप्लेनेशन सहित आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। देखिए ये जो आपको सवाल पूछा गया है, पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच में, सेकंड युद्ध पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, तो आंसर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर सवाल नंबर ग्यारह, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने ही कहा था। नेक्स्ट में देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा डीआरडीओ के द्वारा विकसित एक मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है? मल्टी बैरल रॉकेट सिस्टम है, इसमें आपके पिनाका हो जाएगा जो डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है। निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विषाणु जनित है? रेखा हमें हिट करके पोए चे चेचक छोड़ गई, चेचक आपका कैसा रोग हो जाएगा? वायरस जनित रोग हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, ये मैथ का सवाल आ गया, थोड़ा बिल्कुल इजी सवाल आप कहेंगे इसको भी। एक धनराशि है, यानी आपका जो प्रिंसिपल है, मूलधन है, उसका दस प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का ब्याज है वो पाँच सौ रुपये है। सबसे पहले तो आपको सिंपल इंटरेस्ट है वो दे रखा है और धनराशि पता नहीं है, ठीक है। सेकंड क्या पूछे आपको, तो समान राशि के लिए समान समय के लिए समान दर पर कितना ये चक्रवृद्धि ब्याज मिलने वाला, आपको कंपाउंड इंटरेस्ट ज्ञात करना है। कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए आपको पहले तो धनराशि चाहिए, यानी प्रिंसिपल मूलधन कितना वो पता होना चाहिए। तो सबसे पहले जो आपको शुरुआत में ये एक लाइन दे रखी है, इसका मतलब है आपको यहाँ से निकालना है मूलधन। सिंपल इंटरेस्ट क्या कहता है, मूलधन गुणा दर गुणा समय बट्टा सौ होता है, ये आपका आ जाएगा एसआई साधारण ब्याज, ठीक है। अब मूलधन तो आपको पता नहीं प्रिंसिपल क्या है, लेकिन रेट आपको पता है दस प्रतिशत है, टाइम आपको पता है दो वर्ष है, बट्टा सौ करेंगे तो यहाँ पर आपका एसआई कितना, एसआई दे रखा है ना, मूलधन निकालना है तो एसआई आपको सिंपल इंटरेस्ट पाँच सौ दे रखा है, यहाँ पर मैं पाँच सौ कर दूंगा। अब इसको आप सोलो करेंगे, ये आपके जीरो से जीरो गया तो पी कितना आ गया, ये आपके पाँच हज़ार बट्टा दो यानी पच्चीस सौ रुपये। ये पी क्या है, पी आप कहेंगे धनराशि है, पच्चीस सौ रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज है वो पाँच सौ रुपये होता है, तो प्रिंसिपल आपको पच्चीस सौ रुपये दे दिया है। अब नेक्स्ट क्या ज्ञात करना है, इन पच्चीस सौ रुपये का समान समय में चक्रवृद्धि ब्याज दस प्रतिशत की दर से, तो पच्चीस सौ रुपये है, दस प्रतिशत आपको पहले वर्ष में ब्याज देना है, तो आप कहेंगे ब्याज कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ का दस प्रतिशत निकालेंगे तो दो सौ पचास रुपये ब्याज हो गया। सेकेंड वर्ष में भी आपका ब्याज जाने वाला है दस प्रतिशत है, तो ब्याज आप कहेंगे सेकेंड वर्ष में वर्ष में दो सौ पचास और हो गया, लेकिन यहाँ पर ब्याज कौन सा जा रहा है, चक्रवृद्धि, यानी प्रथम वर्ष में जो आपको ब्याज मिला है उसी पर दस प्रतिशत और ब्याज मिलने वाला है। तो प्रथम वर्ष में ब्याज तो आपको दो सौ पचास रुपये मिला था, तो उस पर दस प्रतिशत और लगा दीजिएगा, दो सौ पचास का दस प्रतिशत आपका होता है पच्चीस रुपये। तो टोटल ब्याज है पहले वर्ष का, दूसरे वर्ष का, और पहले वर्ष के ब्याज पर दूसरे वर्ष जो ब्याज लगा वो पच्चीस रुपये। टोटल आपको ब्याज कितना मिल रहा है, यहाँ पर दो सौ पचास मिल रहा है, यहाँ पर दो सौ पचास और यहाँ पर पच्चीस रुपये, तो आप कहेंगे दो सौ पचास और दो सौ पचास पाँच सौ और पच्चीस, यानी पाँच सौ पच्चीस रुपये का आपको ब्याज मिल रहा है। ये ब्याज है चक्रवृद्धि ब्याज। ईजी सवाल था। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं। सवाल देखिएगा, इसरो ने किस वर्ष में मार्स ऑर्बिटर मिशन की शुरुआत की? दो हज़ार तेरह में की थी, सभी को पता होना चाहिए। नेक्स्ट वन, किसी समचतुर्भुज के आसन कोणों का रेशियो आपको तीन और छह दे रखा है, समचतुर्भुज के सबसे छोटे कोण का माप क्या होने वाला है? ये भी इजी सवाल है। यदि आपको समचतुर्भुज की विशेषताएं पता हो तो समचतुर्भुज में क्या होता है, सभी भुजाएं क्या होती है, बराबर होती हैं और चारों भुजाएं समान हो गई। आमने सामने के कोण याद रखिएगा, समचतुर्भुज में रोम्बस में आमने सामने के जो कोण होते हैं वो इक्वल होते हैं। और विकीर्ण क्या करते हैं, यदि विकीर्ण भी आपको क्षेत्रफल निकालना हो तो एक बटा दो गुणा विकीर्णों का गुणनफल होता है समचतुर्भुज का क्षेत्रफल। विकीर्ण समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, नाइन्टी डिग्री के एंगल पर हैं और आपस में दो भाग समान भागों में विभाजित करने वाले हैं, यानी समकोण पर समद्विभाजित करते हैं और विकीर्ण सम्मुख कोणों को भी समद्विभाजित करते हैं और एरिया एक बटा दो गुणा विकीर्णों का गुणनफल होता है। लेकिन इन सभी का आपको मतलब नहीं, आपको सिर्फ एक विशेषता चाहिए कि जो समचतुर्भुज हैं इनके आमने सामने कोण मैंने क्या बताया इक्वल होते हैं। आपको एडजेंट जो आसन कोण ये पास वाले दो कोण दे रखे हैं, इनका रेशियो तीन छः है, तो इनका योग होता है एक सौ अस्सी डिग्री पास वाले कोणों का। तो आपको क्या दे रखा है तीन और छः, देखिए ये रेशियो में तो मैं मान लेता हूँ एक तीन एक्स है, एक छः एक्स कोण है। अब इन दोनों का योग करेंगे तो आप कहेंगे तो नौ एक्स हो गया, लेकिन इन दोनों का योग होता कितना है आसन कोणों का एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा बीस डिग्री।
अब x 20 degree है, आपको ज्ञात क्या करना है, सबसे छोटे कोण की माप। यहाँ पर एक तीन एक्स है, एक छः एक्स है, छोटा आपको कौन सा दिख रहा है, तीन एक्स छोटा दिख रहा है। एक्स की वैल्यू जब बीस है, तीन गुणा बीस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, और छः गुणा बीस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। तो ये आपका हो गया वन एट्टी दोनों का योग, और जो सबसे छोटा है वो साठ डिग्री हो जाएगा। और बाकी यदि आप, मैंने कहा कि आमने सामने के कोण क्या होता है, बराबर होता है, तब जब ये तीन एक्स है तो सामने वाला भी तीन एक्स है, तो छः एक्स तो ये हो गई, और ये छः एक्स है तो सामने वाला की छः एक्स बारह एक्स है, और चार कोणों का योग होता है थ्री एट्टी होता है। तो सेम वही आने वाला है, बारह और छः अट्ठारह एक्स बराबर तीन सौ अस्सी, तीन सौ अस्सी कब होने लग गया, तीन सौ साठ होता है, तो अट्ठारह एक्स बराबर तीन सौ साठ है, एक्स बराबर बीस डिग्री यहाँ से भी आ जाएगा। तो इस प्रकार भी आप कर सकते हो, और ये एक इजी सवाल हो गया। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, इसको डिलीट करते हैं। नेक्स्ट सवाल, सेरिकल्चर शब्द है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? रेशम की खेती हो जाएगी, इजी सवाल। निम्नलिखित में से कौन सा देश है बिमस्टेक का सदस्य नहीं है? मालदीव हो जाएगा। अगला सवाल, चार संख्या युग्म दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी प्रकार से एक समान है जबकि चौथा असंगत है, तो असंगत है कौन सा वो आपको निकालना है। इजी सवाल, आप लॉजिक से निकाल सकते हो। देखिए छियानवे में बारह का भाग है वो पूरी बार जा रहा है, कितनी बार? आप कहेंगे आठ बार जा रहा है। एक सौ बीस में भी आपका भाग जा रहा है, किसका? पंद्रह का जा रहा है, एक सौ बीस में बिल्कुल जा रहा है, ये आठ बार इसमें भी जा रहा है। और एक सौ चार में जब आप तेरह का भाग देंगे उस केस में भी आठ आने वाला, लेकिन एक सौ अट्ठारह में, एक सौ अट्ठारह में सोलह का भाग जा ही नहीं रहा, आठ आ ही नहीं रहा, कितना आ रहा, सात पॉइंट समथिंग आपके जा रहा होगा। तो ये भाग पूरा आठ बार नहीं जा रहा है आप कह सकते हो, तो ये आप अलग हो जाएगा। भिन्न विषम ओडी पूछा है, कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल, एक आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई से दोगुनी है और आयत का जो परिमाप दे रखा है वो आपको 48 सेंटीमीटर है, तो आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इजी सवाल है। देखिए आयत की लंबाई और चौड़ाई का योगफल होता है, सभी भुजाओं का योगफल परिमाप होता है, आयत की चार भुजाओं का योग उसका परिमाप हो जाएगा, जिसमें लंबाई आपस में इक्वल है, चौड़ाई इक्वल होती है आमने सामने की भुजाएं। तो देखिएगा यहाँ पर देख क्या रखा है, इसकी लंबाई है ना, देखिए आयत की लंबाई चौड़ाई से दुगुनी है, चौड़ाई बी है, लंबाई एल है, तो लंबाई है ना वो चौड़ाई की दुगुनी है, तो लंबाई बराबर दो गुणा चौड़ाई हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। आयत का परिमाप क्या होता है, दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, एल प्लस बी होता है, लंबाई प्लस चौड़ाई, ये आयत का क्या हो जाएगा, परिमाप हो जाएगा। अब देखिए दो गुणा, ये एल का मतलब लंबाई है, बी का मतलब चौड़ाई है। जब आपको दे रखा सवाल में कि लंबाई उसकी चौड़ाई से दोगुनी, यानी लंबाई है वो दो गुणा चौड़ाई करने पर मिल रही है, यानी लंबाई के स्थान पर आपको टू बी रखना है, तो टू बी और बी तो ये है ही है, प्लस बी बराबर आपका जो परिमाप दे रखा है अड़तालीस सेंटीमीटर है। अब ये कितना हो गया, दो गुणा तीन बी बराबर अड़तालीस है। अब थ्री बी बराबर कितना हो गया, चौबीस हो गया, और बी बराबर कितना हो गया, चौबीस बटा तीन, यानी आप कहेंगे बी बराबर हो गया चौबीस पे तीन का भाग दीजिएगा, आठ आ जाएगा। अब जब बी आठ आ गया, बी का मतलब क्या है, चौड़ाई, ठीक है, चौड़ाई आठ है तो लंबाई कितनी है, तो मैंने क्या बताया, लंबाई चौड़ाई की दुगुनी है, लंबाई आपकी हो जाएगी दुगुनी, यानी लंबाई सौ आठ दूनी सोलह, तो लंबाई सोलह चौड़ाई आठ है, क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, एरिया आ जाएगा, यानी सोलह अट्ठी हो जाएगा, ये सोलह का आठ में आप गुणा करेंगे तो आंसर आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये एक ईजी सा सवाल पूछा गया है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। एक रस्सी को तीन अलग अलग भागों में विभाजित किया जाता है। पहला भाग पूरी लंबाई का एक बटा पाँच है, दूसरा भाग पहले भाग का तीन बटा दो है, तीसरा भाग रस्सी का कितना अंश है। ये भी इजी सवाल आप निकाल सकते हो जल्दी से। अब देखिए रस्सी को तीन भाग में आप बांट रहे हो, जो पहला भाग है इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ तो ये कलर आपके सही रहेगा, ठीक है। हाँ, अब क्या बोल रहा है कि पहला भाग पूरी लंबाई का एक बटा पाँच है, तो पहला भाग है, कोई भी लंबाई हो एक्स मान लेता हूँ आपकी सुविधा के लिए, तो पहला भाग कितना हो जाएगा, एक्स बटा पाँच हो जाएगा। और दूसरा भाग पहले भाग का तीन बटा दो है, पूरी लंबाई आपके एक्स है, पहला भाग आपका ये हो गया एक्स बटा पाँच, और दूसरा भाग कितना है, दूसरा भाग पहले भाग का तीन बटा दो है। अब देखिए सवाल के लैंग्वेज में समझिएगा कि पहला भाग तो पूरी लंबाई का एक बटा पाँच है, पूरी लंबाई जब मैंने x मान ली तो पहला भाग x बटा पाँच है, लेकिन जो दूसरा भाग है ना वो पहले भाग का तीन बटा दो है। पहला भाग कितना, तो आप कहेंगे x बटा पाँच है, x बटा पाँच का तीन बटा दो है वो सेकेंड पार्ट है, तो x बटा पाँच का तीन बटा दो यानी गुणा तीन बटा दो कीजिएगा, ये सेकेंड आ जाएगा। तो पहला भाग x बटा पाँच है, सेकेंड भाग आप कहेंगे तीन एक्स बटा दस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो तीसरा भाग रस्सी का कितना है, रस्सी का तीसरा भाग पूछा है, वो तो आपको पता नहीं, जब आप योग करते हो तो उस केस में ये तीसरा भाग में मान लेते हो कोई पी भाग होगा तीसरा। अब इन तीनों का योग आपका कितना, रस्सी की टोटल लंबाई है, पहला दूसरा तीसरा तीन भाग ही अलग कर रहे हो और टोटल लंबाई एक्स जब आपने मान ली है तो यहाँ से आप निकाल सकते हो कि P कितना, तीसरा भाग रस्सी का कितना अंश है, ठीक है, रस्सी x है तो तीसरा भाग ये x का कितना अंश है, तो यहाँ से आप x निकाल लीजिएगा, ठीक है। P कितना आ जाएगा, P बराबर x माइनस एक्स बटा पाँच माइनस तीन एक्स बटा दस है, एलसीएम आपका दस आ गया, ये आपके दस एक्स माइनस दो एक्स, ठीक है, माइनस तीन एक्स है, तो तीन एक्स माइनस दो एक्स यानी माइनस पाँच एक्स है, दस एक्स माइनस पाँच एक्स करेंगे तो आपको मिल जाएगा पाँच एक्स, ठीक है, पाँच एक्स बट्टा दस है। तो पी कितना आ गया, पाँच एक्स बट्टा दस यानी पी बराबर एक्स बट्टा दो आ गया। P आपके पास x बटा दो आ गया, यानी जो तीसरा पार्ट आपने P माना था वो x बटा दो आ गया। रस्सी टोटल x है तो तीसरा भाग x का कितना, आधा ही तो है, x का एक बटा दो है तो x का आधा है, तो ये आपको तीसरा भाग मिल गया यहाँ से। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं। सवाल नंबर 22, दो धनात्मक संख्याओं का रेशियो तीन और सात दे रखा है और उनका एलसीएम है दो इकतीस, तो छोटी संख्या क्या होगी? आपको पता होना चाहिए कि दो संख्याओं का देखिए धनात्मक धनात्मक संख्याओं का जो रेशियो दे रखा अनुपात तीन और सात है। मैं मान लेता हूँ एक संख्या है वो तीन एक्स है, दूसरी है सात एक्स है, ये एग्जैक्ट आपने संख्याएं आ गई। उनका एलसीएम दो सौ इकतीस है और छोटी संख्या आपको निकालनी है। एलसीएम का मतलब एक तरीके से इनका गुणनफल ही तो है। जब इनका गुणनफल दो सौ इकतीस है, मैं संख्या एक्स मानता ही नहीं हूँ, तीन और सात मान लेता हूँ, गुणनफल एक सौ दो सौ इकतीस आ रहा है। वैसे गुणनफल आ कितना रहा है, तो यहाँ से आप यदि रेशियो का डायरेक्ट गुणनफल करेंगे तो आप कहेंगे इक्कीस आ रहा है। एलसीएम कितना आ रहा है, एलसीएम आ रहा है दो सौ इकतीस है। गुणनफल ये एक तरीके से एलसीएम होता है, तो ये इक्कीस है बता रहा है, आना तो इक्कीस चाहिए, आ रहा दो सौ इकतीस है, तो आप इक्कीस का भाग देंगे दो सौ इकतीस में तो ग्यारह आ जाएगा। ठीक है, एक की वैल्यू आपको ग्यारह मिल जाएगी। छोटी संख्या आपके पास दो वैल्यू है, एक की वैल्यू जब ग्यारह है तो छोटी संख्या कितनी है, तीन है, बड़ी संख्या सात है, तो छोटी संख्या कितनी हो जाएगी, आप कहेंगे तीन है, एक ग्यारह है तो तीन गुणा तीन का कितना हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा। छोटी संख्या बड़ी है तो ग्यारह गुणा सात सतहत्तर हो जाएगा। तो इस प्रकार आपको छोटी पूछा तो आप तैंतीस कर देंगे डायरेक्टली। अगले सवाल की ओर देखते हैं अपन, सवाल नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से किस माध्यम में से ध्वनि नहीं जा सकती है, निर्वात हो जाएगा, इजी सवाल है, वैक्यूम से। वर्ष दो हज़ार उन्नीस के लिए पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार है, ये दिया गया है अच्युतम नंबूदरी को, मलयालम। इनमें से दक्षिण अमेरिका के कौन से दो देश हैं वो लैंडलॉक कह सकते हो, स्थल रुद्ध देश हैं, पैराग्वे और बोलिविया देश हो जाएगा। फिर देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा श्रीनगर और लेह को कनेक्ट करना करता है, जो जिला दर्रा हो जाएगा। अब अगला आपके जो गणित का एक सवाल आ रहा है वो देखिएगा, यदि A cube minus B cube है तो इस केस में आपको पहले तो क्या पता होना चाहिए, A cube minus B cube का फॉर्मूला क्या होता है। तो फॉर्मूला हो जाता है, इसको मैं लिख देता हूँ फॉर्मूले को आपके लिए, A cube minus B cube बराबर होता है A minus B multiply A square plus A B plus ये होता है बी स्क्वायर। ध्यान रखिएगा ये A cube minus B cube का है। यदि आपको A cube plus B cube कह दें तो आप क्या करेंगे, ए प्लस यहाँ पर बी करेंगे और फिर A square minus A B plus B square करेंगे। आपको माइनस का याद रखना जो सवाल में दे रखा है A cube minus B cube यानी A minus B A square plus A B, second वाला पूरा प्लस है, सेकेंड में ए माइनस बी है। तो इसमें आपको दे क्या रखा सवाल में, A square minus B square पच्चीस दे रखा। आप कहेंगे A square minus B square तो कहीं है नहीं, कहाँ यूज करेंगे, बताता हूँ कहाँ करेंगे। ए प्लस बी पाँच दे रखा, आप कहेंगे ये भी नहीं है। A square plus A B plus B square जो ये ज्ञात करना है ये आपको पता करना है। अब देखिए A cube minus B cube आपको छः सौ पच्चीस दे रखा है, ठीक है। अब ए माइनस बी आपको पता नहीं है, लेकिन A square minus B square आपको पता है पच्चीस है। अब ये सर्वसमीका तो आपको पता ही होगा कि A square minus B square होता क्या है, ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी होता है, जो आपको पच्चीस दे रखा है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर पच्चीस ये है A square minus B square है, इसके स्थान पर पच्चीस है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, कि ए माइनस बी आपको लेना है, यहाँ पर क्या आएगा तो ए माइनस बी के लिए आप करेंगे पच्चीस बटा ए प्लस बी हो जाएगा, ये इधर लेके आया तो ये कहाँ क्या हो जाएगा पच्चीस बटा ए प्लस बी हो गया। अब इसके गुणा में क्या है A square plus A B plus B square जो आपको निकालना है। अब याद रखिएगा आपको एक वैल्यू दे रखी है ए प्लस बी की, कितनी पाँच दे रखी, तो इसके स्थान पर मैं पाँच रखता हूँ, पाँच का पच्चीस में पाँच बार चला जाएगा। अब A square plus A B plus B square कितना आ जाएगा, पाँच इस साइड आएगा तो भाग में छः सौ पच्चीस में पाँच का भाग देंगे तो आप कहेंगे एक सौ पच्चीस आपको मिल गया A square plus A B plus B square. I hope आपको समझ में आया, बिल्कुल इधर इधर संख्याओं का ही खेल है। चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी प्रकार से एक समान है जबकि चौथा असंगत है। असंगत कौन सा होगा देखते ही बन जाएगा। मार्कर पेन चौक है, पुस्तक में ही काम लेंगे एक तरीके से आप लिखने में, पुस्तक अलग है आपका। उबंटू है वो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, कंप्यूटर का सवाल है, सारे कंप्यूटर के सवाल की पीडीएफ फाइल अवेलेबल है यदि आप डाउनलोड करना चाहते हो, जो आपके एनटीपीसी एग्जाम में सवाल पूछे गए हैं टॉपिक वाइज, जिसमें साइंस के सारे सवाल इंक्लूड हैं, तो ये पीडीएफ अभी आप डाउनलोड कर सकते हो। फोर्टी सिक्स जहाँ से रिपीट हुए सवाल हैं, Top Trending GK dot in जो वेबसाइट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप डायरेक्टली कर सकते हो। अब देखिए सवाल है कि सुकन्या समृद्धि योजना है वो क्या है, सुकन्या समृद्धि योजना का आपको पूछा है, तो बालिकाओं के लिए एक लघु जमा बचत योजना कह सकते हो, लघु जमा योजना कह सकते हो। अगला सवाल यहाँ पर ये रीजनिंग का सवाल आ गया, ये कर लेते हैं कि मुकेश के सामने की ओर दक्षिण दिशा थी। क्या बोल रहा सवाल कि ये तो डायरेक्शन आपको पता ही होगा, सबसे ऊपर उत्तर, फिर ये नीचे दक्षिण है, इधर आपका पूर्व हो जाएगा, ये हो जाएगा पश्चिम वेस्ट हो जाएगा। मुकेश के सामने की ओर दक्षिण दिशा है, इसका क्या मतलब है कि मुकेश इस ओर मुंह करके खड़ा हुआ है, दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खड़ा हुआ है। अब मुकेश बोल रहा है कि आगे जाएगा तो ये इस साइड जाने वाला दक्षिण दिशा में, क्योंकि उसके सामने की ओर दक्षिण दिशा ही है। वो पाँच किलोमीटर सीधे चला, मतलब दक्षिण दिशा की ओर चलने वाला कितना किलोमीटर, आप कहेंगे पाँच किलोमीटर चला है, तो यहाँ तक मान लेते पहुँच गया। और वहाँ से वो अपने दाईं ओर, दाईं का मतलब वो राइट साइड टर्न कर रहा है, राइट साइड है, जब इसका मुंह इस साइड है, राइट इसका इस साइड हो जाएगा, जो अपन देख रहे हैं उसका जस्ट उल्टा हो जाएगा, तो वह अप वहाँ से वह दाईं ओर नब्बे डिग्री के कोण पर मुड़ा है, तो 90 डिग्री जस्ट इस साइड इस प्रकार वो मुड़ गया है, मुड़ा है और पाँच किलोमीटर यहाँ पर भी उसने रनिंग की है, चला है। फिर वह अपनी बाईं ओर, अब बाईं का मतलब है कि वो लेफ्ट साइड टर्न कर रहा है, बाईं ओर 45 के कोण पर। अब 90 करता तो ऐसे करता, लेकिन वो कर रहा 45, यानी इस प्रकार कुछ टर्न किया उसने। और कितना चला है तीन किलोमीटर, ये पाँच है, कुछ तीन चला है तो यहाँ तक आया होगा कहीं वो, ठीक है, तीन किलोमीटर चला है। अब वो अपनी वास्तविक स्थिति से, वास्तविक स्थिति का मतलब क्या है, वो इस और मुंह करके खड़ा था ना, वास्तविक स्थिति से किस दिशा में होगा, तो आप कहेंगे ये जो डायरेक्शन है इस दिशा से किस डायरेक्शन में, ये दक्षिण है, ये पश्चिम है, तो दक्षिण पश्चिम जो है वो टिक कीजिएगा, यहाँ पर भी ये सही टिक कर रखा है। अगला सवाल देखिएगा अपन, किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी यूनिट का उपयोग किया जाता है। पदार्थ की मात्रा मोल हो जाएगी, काफी बार एग्जाम आया हुआ सवाल है। दो बसें हैं, एक मुख्य सड़क पर है, ये भी थोड़ा लैंग्वेज बड़ी है, सवाल ईजी है, लैंग्वेज से घबराइए मत, लैंग्वेज जितनी बड़ी होगी इसका मतलब सवाल वो इतना ही ईजी होने वाला है। दो बसें एक मुख्य सड़क पर एक सौ पचासी किलोमीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदुओं से एक दूसरे की ओर चलना शुरू करती हैं। पहली बस 35 किलोमीटर चलने के बाद, तो ये दो बस मान लेता हूँ, एक ये बस है, एक आपकी ये बस है, इस साइड दोनों ही खड़ी हुई है। अब क्या है, इनके मध्य की दूरी आपको पता है, पता है कि एक सौ पचासी किलोमीटर ये डिस्टेंस है इनके मध्य की। अब एक सौ पचासी किलोमीटर दूरी पर स्थित दो बिंदुओं से एक दूसरे की ओर चलना शुरू किया है। ये इस साइड आ रही है, ये इस साइड आ रही है। पहली बस 35 किलोमीटर चलने के बाद दाईं ओर मुड़ती है, ठीक है। पहली बस ने क्या किया, 35 किलोमीटर चली, यहाँ पर वो 35 किलोमीटर गई है, याद रखिएगा 35 किलोमीटर चली है। फिर दाईं का मतलब है राइट साइड टर्न किया, इस साइड जा रही है, राइट साइड इसका यही होगा, और 17 किलोमीटर यहाँ पर भी वो चल पड़ी है। इसके बाद ये बाईं ओर मुड़ती है। अब जब बस, बस का मुँह ये है और मुड़ रही है बाईं ओर, अब देखिए बाईं ओर का मतलब है कि वो लेफ्ट साइड में टर्न कर रही है। अब इस बस का मुंह इस साइड है, राइट इसका ऐसे होगा, लेफ्ट इसका ऐसे होगा, तो लेफ्ट साइड में टर्न किया है, यानी इस प्रकार उसने टर्न किया है। लेफ्ट साइड में टर्न तो किया, आगे इसने क्या किया और 42 किलोमीटर चल पड़ी, तो यहाँ से वो 42 किलोमीटर चल पड़ी है तथा मुख्य सड़क पर वापस पहुंचने के लिए दिशा लेती है। मुख्य सड़क ये ही है दोस्तों। अब इस पर वापस वो पहुंचने के लिए दिशा लेती है यहाँ पर। अब आपको पूछा क्या है कि इस बीच एक मामूली ब्रेकडाउन के, याद रखिएगा सेकेंड बस भी इधर से साथ ही साथ चली थी तो मामूली ब्रेकडाउन आ गया था, रुक गई थी, और दूसरी बस मुख्य सड़क पर केवल छत्तीस किलोमीटर है, दूसरी ने कहा मैं तो थर्टी सिक्स किलोमीटर ही चली हूँ। अब याद रखना है इस बिंदु पर दोनों बसों के बीच की दूरी, ये सेकंड बस यहाँ पर आई है, पहली बस, दूसरी यहाँ पर, तो इनके मध्य की दूरी ही ज्ञात करनी है। अब ये एक सौ पचासी किलोमीटर है, जब ये 35 है, ये 42 चली है, 35 प्लस 42 आप कहेंगे ये आपके हो गया 70 और 7 77, तो ये 77 किलोमीटर टोटल, ये 35 है, ये 42 है, तो ये टोटल कितना हो गया 77 हो गया। अब ये 77 है तो ये वाला कितना हो जाएगा टोटल, क्योंकि टोटल एक सौ पचासी है तो एक सौ पचासी आप माइनस करेंगे तो 108 हो जाएगा ये टोटल। आपको ये दूरी चाहिए, जब ये 36 चली है, ये टोटल 108 है तो 108 माइनस आप 36 करेंगे तो आप कहेंगे ये तो आपको 72 किलोमीटर मिला है, तो ये दूरी अब है 72 किलोमीटर। ऑप्शन एक आपको टिक करना था, थोड़ी लैंग्वेज बड़ी है, घुमाया गया था सवाल को। एक परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए पूर्णांकों का 50% लाना क्या है, आवश्यक है। परीक्षा में दो प्रश्न पत्र शामिल हैं। एक छात्र ने क्या किया, छात्र इस प्रकार कर रहा है कि 200 पूर्णांक वाले पहले प्रश्न पत्र को यहाँ पर बोला है कि 50% आपको दोनों पेपर में लाना अनिवार्य है, यानी दोनों पेपर का कुल मिला के आपके 50% होना चाहिए। तो 200 पूर्णांक वाले पहले प्रश्न पत्र में क्या होता है, 40 प्रतिशत अंक प्राप्त होते हैं। अब 40 प्रतिशत का मतलब कितने अंक मिले हैं, जब 100 का 40 40 होता है तो 200 का 40 80 हो जाएगा। तो पहले प्रश्न पत्र में फर्स्ट में उनको 80 अंक मिले हैं आउट ऑफ 200 में से। अब सेकंड प्रश्न पत्र की ही बात कर लेते हैं। सेकंड प्रश्न पत्र में परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 150 का पूर्णांक है, 150 का पूर्णांक है। अब भाई साहब को मिल कितने रहे हैं वही तो आपको ज्ञात करना है। दूसरे प्रश्न पत्र में उसे न्यूनतम कितने प्रतिशत अंक प्राप्त करने होंगे। अब न्यूनतम अंक दोनों प्रश्न पत्र में आपको चाहिए 50 प्रतिशत है उसके पूर्णांक का। अब पूर्णांक है कितने का, पहले का पूर्णांक 200 का है, दूसरे का जब आपको 150 दे रखा है यानी पूर्णांक यहाँ पर आपको 350 दे रखा है। आपको 50 प्रतिशत चाहिए तो 350 का आधा कितना हो जाएगा, आप कहेंगे ये तो 175 होगा। आपको अंक लाने हैं 175, आपके आए हुए अंक है पहले प्रश्न पत्र में वो, वो कितने हैं, 40 परसेंटेज दो सौ यानी 80 अंक आ चुके हैं, 175 लाने हैं। तो बचे हुए जो अंक रहेंगे कितने अंक बचे हुए हैं, 175 आपके टोटल अंक लाने थे, पचास फीसदी अंक लाने थे टोटल पूर्णांक में से, उसमें से 80 तो आपके पहले पेपर में ही आ गए, यानी आपके पंचानवे मार्क्स अब सेकंड पेपर में चाहिए 175 टोटल करने के लिए, क्योंकि 175 माइनस आप 80 करते हो तो सेकंड पेपर में आपको 95 मार्क्स तो लाने ही होंगे। 95 मार्क्स लाएंगे उस केस में आपके 175 अंक हो जाएंगे साढ़े तीन सौ में से। साढ़े तीन सौ में से 175 अंक का होना मतलब आपके पचास फीसदी दोनों प्रश्न पत्र में हो गया है। अब पंचानवे परसेंटेज है वो सेकंड प्रश्न पत्र में कितना प्रतिशत हो रहा है, 150 का पूर्णांक था सेकंड में, 95 आ रहे हैं तो 95 भाग 150 करेंगे, मल्टीप्लाई 100 से करेंगे तो आपको मिलने वाला कुछ 63.33 प्रतिशत। तो न्यूनतम है वो उसको चौंसठ परसेंटेज राउंड फिगर में लाने ही होंगे। वैसे ये आ रहा है ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको 64 करना था, एग्जैक्ट नहीं मिल रहा है, मैच नहीं कर रहा है डाटा। अब देखिएगा अगला सवाल यहाँ पर, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय हेग में है। दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन कीजिए जो निम्न तालिका में से प्रश्न पत्र के स्थान पर जगह लेने वाली है। तो ये आपको लॉजिक बताना है, रीजनिंग का वैसे ये सवाल हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा लॉजिक आप लगाइएगा, कोशिश कीजिएगा, पॉज करके कोशिश करना किस प्रकार लॉजिक हो सकता है, थोड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए पाँच छः सात है। अब ये सवाल कर क्या रहा है वो देखिएगा। इसका लॉजिक तो एक्चुअल में ये है कि सात का आप जब क्यूब करते हो, सॉरी स्क्वायर करते हो तो कितना आता है, तो आप कहेंगे स्क्वायर नहीं, यहाँ पर बड़ी संख्या है, क्यूब ही करना होगा आपको। सात का आप क्यूब करेंगे तो आप कहेंगे तीन सौ तैंतालीस मिल गया आपको, ठीक है तीन सौ तैंतालीस। अब आपको टोटल तीन सौ चौरासी चाहिए। अब सात का क्यूब छः का स्क्वायर करेंगे, छः का स्क्वायर यानी छत्तीस। अब इसमें आप छत्तीस ऐड करेंगे तो तीन सौ उन्यासी हो गया। अब आपको पाँच और ये ऐड करेंगे तो तीन सौ उन्यासी में पाँच ऐड करेंगे तो तीन सौ चौरासी आ गए। तो हो क्या रहा है इसमें लॉजिक कौन सा लग रहा है, लॉजिक लग रहा है कि सबसे पहले तो आपको ये संख्या तो एज it is लेनी है, सेकंड संख्या का स्क्वायर करना है और तीसरी संख्या का क्यूब करना है, तो 36 प्लस 343। सेम इसी प्रकार आपको 4 एज it is है। दूसरी संख्या का आपने स्क्वायर किया तो कितना आ गया, 25 आ गया। तीसरी का आपको क्यूब करना है, 6 का क्यूब कितना होता है, देखिए आप क्यूब वगैरह ये सारे आपको अंगुलियों पर याद होना चाहिए। 6 का क्यूब ये 216 होगा ना, हाँ 216 है। अब 216 प्लस 25 प्लस 4 है तो वो 245 हो जाएगा। इसी प्रकार आपको करना है 3 प्लस 4 का स्क्वायर यानी 16, 5 का क्यूब यानी 125। अब 125 प्लस 16 प्लस 3 करेंगे तो 144 आपको यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आंसर है वो मिलने वाला है। अब देख लेते हैं अपन अगला सवाल। हरीश के मासिक वेतन है वो पैंतालीस हज़ार है, उनमें से एक तिहाई शिक्षा पर और दो बटा छः है वो भोजन पर। अब यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, आप ऐसे मत कर देना कि एक तिहाई शिक्षा पर है तो पैंतालीस हज़ार का एक तिहाई कितना होता है, तो इसका तीसरा भाग यानी पंद्रह हज़ार हो जाएगा। अब बहुत से स्टूडेंट क्या करेंगे, ये थोड़ा दो इसको सॉल्व कर देना, ये भी एक तिहाई, ये दो बटा छः क्या है, एक तिहाई आप ऐसे मत कर देना पैंतालीस हज़ार का दो बटा छः फिर भाग दे रहे हो, डायरेक्टली एक तिहाई तो है, दो बटा छः यानी एक बटा तीन हो गया है ना। इस प्रकार थोड़ा सा आप दिमाग में माइंड रखना, सवाल में माइंड प्रेजेंट होना चाहिए आपका, किस टाइप से ये पूछ रहा है। दो बटा छः है तो वो भी एक बटा तीन है, तो ये भाग है। शिक्षा पर पंद्रह हज़ार है, भोजन पर भी यानी पंद्रह हज़ार खर्च कर रहा है, अन्य आवश्यकता पर ये खर्च करता है, तो शेष वेतन की वो बचत करता है। तो दो चीज़ों पर खर्च किया, शिक्षा पर, भोजन और अन्य आवश्यकता पर। शेष कितना रहेगा, तीस तो ये हो गया, शेष आपका पंद्रह रह गया, तो शेष बचत यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये हो गई। ये बिल्कुल ईजी सा सवाल हो गया। अगला सवाल, विश्व पर्यावरण दिवस ट्वेंटी ट्वेंटी के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित थीम क्या है? बायोडाइवर्सिटी इसकी थीम हो जाएगी। फिर नेक्स्ट वन देखिएगा, भारत के निम्न किन दो शहरों के बीच पहली semi high speed train Vande Bharat express चली है? तो ट्रेन एट्टीन है, नई दिल्ली वाराणसी के मध्य है, ये पहली वंदे भारत एक्सप्रेस चली है, दूसरी वो कटरा वाली। अगला सवाल, भारत की संसद के द्वारा पर्यावरण अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ था? 1986 में। नेक्स्ट में देखिएगा, चौबीस सौ रुपये के बारह परसेंटेज में क्या जोड़ें कि योगफल चौवन सौ के अट्ठारह परसेंटेज के इक्वल है। बिल्कुल बेसिक से इजी से सवाल पूछे गए हैं। तो चौबीस सौ का जो बारह प्रतिशत है यानी चौबीस सौ गुणा बारह बटा सौ है, उसके साथ क्या जोड़े मेरे को नहीं पता, मैं एक जोड़ देता हूँ। जो ये योगफल आ रहा है, इन दोनों का जो जोड़ आ रहा है वो कितना आ रहा है, चौवन सौ के अट्ठारह प्रतिशत के, चौवन सौ गुणा अट्ठारह भाग सौ है, भाग सौ तो ये डायरेक्ट डायरेक्ट क्या आ गया, चौबीस गुणा बारह प्लस एक्स बराबर चौवन गुणा अट्ठारह हो गए, क्योंकि जीरो से ये कैंसिल हो गया। अब इसको आप कैलकुलेशन कर सकते हो। कैलकुलेशन किस प्रकार, अब x बराबर कितना हो जाएगा, चौवन गुणा अट्ठारह माइनस चौबीस गुणा बारह। अब इसमें आप कॉमन ले सकते हो, कोई चीज़ यदि कॉमन आपको जैसे बारह कॉमन आ जाएगा, फिर आप मल्टीप्लाई कीजिएगा, यहाँ से आपका छः सौ चौरासी आंसर आ जाएगा। अब आपको जितना इजी हो सके उसको कैलकुलेट करना है। कंप्यूटर और इंटरनेट के डोमेन में यूआरएल का क्या मतलब होता है? यूआरएल है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है। लोकेटर याद रखिएगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर न कि लोकेशन है। और यहाँ पर यह भी मत कंफ्यूज होना कि रिसोर्स है या फिर कोई अलग टर्म है, तो ये इसकी फुल फॉर्म। अगला, एक सिलेंडर की ऊंचाई है वो 14 सेंटीमीटर है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल है वो 528 सेंटीमीटर स्क्वायर दे रखा है और सिलेंडर का आयतन है। सिलेंडर का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर सब कुछ खेल हो रहा बेलन का। तो एक सिलेंडर की ऊंचाई आपको एच दे रखी है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ये आपको याद होना चाहिए फॉर्मूला टू पाई आर एच है, ये वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल हो जाएगा। ये आपको 528 दे रखा है और ज्ञात क्या करना है, सिलेंडर का आयतन यानी पाई आर स्क्वायर एच आपको निकालना है। ये बेलन का आयतन का फॉर्मूला रहता है। अब देखिए टू पाई आर एच आपको 528 दे रखा है, पाई यहाँ पर भी है, आर यहाँ पर भी है, तो इसको वैल्यू लेनी ही नहीं है। एच दे रखा है, सबसे पहले तो यहाँ से आर निकल के आ जाएगी। आर कितनी आ जाएगी, आर आ जाएगी 528 भाग टू पाई एच आ गया आपके पास आर की वैल्यू। अब आर यहाँ पे रखना है, आपको मिल जाएगा आयतन। अब पाई आर स्क्वायर करना, तो इन सभी का स्क्वायर कीजिएगा, ठीक है, यानी 528 गुणा 528 बट्टा ये ये भी स्क्वायर करना है, यानी टू पाई एच गुणा टू पाई एच। इसको मल्टीप्लाई किससे करना है, ये आर स्क्वायर हो गया। अब मल्टीप्लाई करना है एच से, एच से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक एच तो यहाँ से गायब हो जाएगा, एक पाई तो यहाँ से गायब हो जाएगा। अब आपके पास क्या रहा है, 528 गुणा 528, ठीक है। बट्टे में क्या है, बट्टे में आपको मिल रहा है ये दो हैं और फिर एक एच है और पाई है। एच की वैल्यू दे रखी है ना, तो एच क्यों ले रहे हैं, चौदह लीजिएगा। दो गुणा दो गुणा चौदह गुणा एक पाई है नहीं, पाई का मतलब बाईस बटा सात है, बाईस और सात ऊपर चले जाएंगे। यहाँ से इसको आप हल करेंगे तो ये हो जाएगा आपके यहाँ से, सबसे पहले तो बाईस का भाग जा रहा है पाँच सौ अट्ठाईस में, वो चौबीस बार जा रहा है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, सात का चौदह में कितनी बार चला गया, दो बार चला गया, और फिर यहाँ से आपके आ जाएगा ये दो है तो दो दो छः छः और चौबीस में ये हो जाएगा चार बार। अब ऊपर कितने रह गए, चार गुणा पाँच सौ अट्ठाईस, तो चार गुणा पाँच सौ अट्ठाईस। आंसरों में मिसमैच हो रहा, कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है, एक सेकेंड, दो दूनी चार दूनी आठ, यहाँ छः कर दिया ना, यहाँ पर आठ होना चाहिए ना, फिर ऊपर चौबीस है और इधर तीन आ जाएगा, ठीक है। अब तीन को आपको मल्टीप्लाई करना है पाँच सौ अट्ठाईस से, तो पाँच सौ अट्ठाईस तीन ये सही हो जाएगा, पंद्रह सौ चौरासी आंसर हो जाएगा। यहाँ पर अपन ने जो गुणा किया था दो दूनी चार दूनी छः नहीं कर, जोड़ नहीं गुणा करना था ना, तो आठ हो जाएगा। आठ का चौबीस में देंगे तो ये तीन बार चला जाएगा और तीन का आपको पाँच सौ अट्ठाईस से गुणा करना था, पंद्रह सौ चौरासी हो जाएगा आंसर। तो ये आपको फॉर्मूले के बेसिस पर मान रखना था। एक्स और वाई मिलकर एक काम बारह दिन में करते हैं तो कार्य वाला ये सवाल है, इसको देखिएगा, बिल्कुल इजी सवाल है, बेसिक से जो आपने पढ़ा होगा। एक्स और वाई मिलकर एक काम को बारह दिन में, यानी एक्स प्लस वाई जो आपने पढ़ा वैसे ही करा रहा हूँ मैं आपको। एक्स प्लस वाई है वो बारह दिन में कर रहे हैं, वाई प्लस जेड है वो अट्ठारह दिन में कर रहे हैं और एक्स प्लस जेड कर रहे हैं वो दोस्तों पंद्रह दिन में कर रहे हैं। तो इनका एलसीएम लेते हो आपका, यानी टोटल कार्य आपको मिलता है इनके एलसीएम से मिलता है, तो इनका एलसीएम कितना आ जाएगा, एलसीएम 180 आ जाएगा। 180 टोटल कार्य हैं, इसमें से ये एक दिन, सॉरी ये क्या करता है कि 12 दिन में x प्लस वाई मिलकर 12 दिन में करते हैं, तो एक दिन में कितना करेंगे, तो 180 टोटल है, 180 में 12 का भाग देंगे तो यहाँ पर x प्लस वाई एक दिन में 15 यूनिट कर पाएंगे, और ये 180 में 18 का भाग देंगे, मतलब 18 दिन में टोटल करते हैं, कार्य 180 यूनिट है, एक दिन में आप 10 हो जाएगा। अब इसमें आप 15 का भाग देंगे 180 में तो ये 12 आ जाएगा। तो ये वाई एक्स प्लस जेड एक दिन में 12 यूनिट, वाई प्लस जेड एक दिन में 10 यूनिट, एक्स प्लस वाई एक दिन में 15 यूनिट करते हैं। अब तीनों मिल रहे हैं तो इन तीनों को आप ऐड कीजिए, कितने एक्स है, दो एक्स दो वाई दो जेड, यानी दो गुणा x plus Y plus Z है। ये मिलकर कितने करते हैं, अब ये तीनों को ऐड किया है, वो एक दिन में कितने करेंगे, 15 और 10 कितने होते हैं, तो आप कहेंगे 25 होते हैं, 25 और 10 कितने होते हैं, तो 35 प्लस 2 37। तो ये टोटल कार्य हो रहा है 37 यूनिट। अब 37 यूनिट हो रहा है, ये x plus Y plus Z है, ये दोगुनी क्षमता कह सकते हो, दो गुणा x plus Y plus Z है। लेकिन आप कह रहे हो x plus Y plus Z एक साथ, तो x plus Y plus Z है, जब इनको दोगुना कर रहे थे तो कार्य हो रहा था सैंतीस सैंतीस यूनिट है। अब ये सिर्फ दोगुना नहीं है, x plus Y plus Z है तो कार्य भी आधा हो जाएगा, सैंतीस बटा दो करेंगे तो ये आपके अट्ठारह पॉइंट पाँच यूनिट कार्य हो रहा है। अब 18.5 यूनिट कार्य हो रहा है वो एक दिन में हो रहा है, ठीक है। आपके पास कार्य है 180 यूनिट है, टोटल कितने दिन लगने वाले हैं, एक दिन में 18 कर रहे हो, टोटल 180 है, तो 18.5 का भाग दीजिएगा 180 में, तो आपको मिलने वाला है, देखिए पूरा का पूरा तो भाग नहीं जा रहा है, 180 में 18.5 का है, तो वो लगभग आपको दे रखा होगा सवाल में लगभग कितने दिनों में करते हैं। वैसे ये भाग तो कुछ आपके 9.7 बार जाएगा, तो लगभग ये 10 दिन के इक्वल है, तो 10 दिन में ये लगभग कार्य करने वाले हैं। ये भाग आप इजीली दे सकते हो, लगभग में निकालना है तो डायरेक्ट 180 मानेंगे आप। अगला सवाल, 1 अप्रैल 2019 से किन दो बैंकों का विलय हुआ था बैंक ऑफ बड़ौदा में? देना विजय सभी को पता होगा। अगला सवाल दोस्तों, एक समूह, दोस्तों का एक समूह इस प्रकार की व्यवस्था में बैठा है कि उनमें से प्रत्येक का अष्टभुज के एक कोने पर बैठा है। अब देखिए आपको अष्टभुज बनाना है सबसे पहले, तो वो मेरे लिए थोड़ा टेढ़ा खेल में बनाता हूँ अष्टभुज, फिर आपको समझाता हूँ। देखिए अष्टभुज है वो सही तरीके से नहीं बना है, लेकिन आठ भुजा इस प्रकार वो बैठे हुए हैं। मैं इसको विकीर्ण बना देता हूँ ताकि ये सामने का इसके हैं और ये कुछ इसके सामने का है, ये इसके सामने की है, ये इसके सामने की, तो ये आठ जने बैठे हुए हैं अष्टभुज के कोनों पर। अब देखिए क्या व्यवस्था है वो देखिएगा, सभी केंद्र की ओर मुंह करके, यानी इस साइड इस सेंटर की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं। मेधा है वो राधा के विकिरण तो सामने बैठी है। मेधा मैं मान लेता हूँ ये मेधा है, एम मेधा, ये विकिरण इसका, ये विकिरण सामने जस्ट सामने कह सकते हो जो राधा बैठी है, ठीक है। मेधा है वो राधा के, मेधा है ये राधा के विकिरण तो सामने बैठी, राधा को आर से डिनोट कर रहा हूँ। अब देखिएगा आगे क्या बोल रहा है, मेधा सीमा के बाईं ओर बैठी है। मेधा है वो सीमा के बाईं ओर, सबसे पहले सीमा मान लेते हैं ये सीमा है। अब सीमा का बाईं ओर बता रहे हैं तो ये सीमा नहीं होगी, हाँ हाँ सही यही होगी, तो इस साइड मुंह करके है ना, तो इसका राइट ये हो जाएगा, लेफ्ट ये, बाईं का मतलब है वो लेफ्ट साइड में बैठी है। मेधा सीमा के बाईं ओर है, तो मेधा है ये सीमा का मुंह इस साइड है, तो सीमा का लेफ्ट साइड बाईं ओर, जो मेधा बैठी इस साइड मेधा है, सीमा ये है, तो मेधा है वो सीमा के तो बाईं ओर हो गई, तो सीमा ने मैंने इसको डिनोट किया। मेधा सीमा के बाईं ओर बैठी है। रमन सीमा के बगल में और गोविंद के सामने बैठा है। रमन है वो सीमा के बगल में, सीमा के बगल में इस साइड तो वो मेधा हो जाएगी, अब बगल में नहीं उनके पास में बैठा है। रमन है सीमा के बगल में, तो ये रमन, भाई यहाँ पर क्लैश हो रहा कुछ, आर है, आर का मतलब राधा भी है, आर का मतलब रमन भी है, ठीक है, तो आर यानी रमन है, तो रमन है वो सीमा के बगल में बैठ रहा है, रमन सीमा के बगल में और गोविंद के सामने, मतलब ये इसके सामने गोविंद जी है, तो ये गोविंद हो गए। गोविंद चंद्रा के दाईं ओर बैठा है। अब भाई चंद्रा के दाईं ओर मान लेते हैं ये चंद्रा है, इन चंद्रा के दाईं ओर यानी राइट साइड में गोविंद बैठा, बिल्कुल सही है। शांति मेधा के दाईं ओर नहीं बैठी है, ये मत समझ लेना बैठी है, शांति है वो मेधा के दाईं ओर, मेधा है, मेधा का दाईं का मतलब मुंह इस साइड है, तो दाईं यानी इस साइड तो ये सीमा जी बैठे हुए हैं, तो आपको बोलना कि शांति मेधा के दाईं ओर नहीं बैठी है, तो शांति यहाँ पर नहीं है, आपको ही पता, तो शांति यहाँ हो सकती है, शांति का तो पूछा ही नहीं एक्चुअल में, किंतु शशि के सामने बैठी शांति है, हो सकता है यहाँ पर शशि बैठी हुई है, इनके सामने है। चंद्रा के सामने कौन बैठा भाई, चंद्रा कहाँ थी, ये थी, और चंद्रा के सामने ये ऐसे यानी सीमा बैठी है, तो चंद्रा के सामने आप कहेंगे सीमा बैठी है। तो इस टाइप से आपको बनाना था। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पूर्वोत्तर राज्यों के सेवन सिस्टर राज्यों का सदस्य नहीं है, सदस्य नहीं में सिक्किम। फिर देखिएगा एक ये सवाल पूछा है, इसको बता देता हूँ आपको ट्रिग्नोमेट्री का। एक बटा साइन स्क्वायर पैंसठ प्लस कॉस स्क्वायर पैंसठ है, साइन पंद्रह बटा कॉस पचहत्तर है, कॉस पैंसठ प्लस साइन पच्चीस है। मान आपको बराबर आ रहा है, इसको थोड़ा जूम कर देते हैं ताकि आपको पूरा दिख जाए ईजीली। तो ये कुछ दे रखा सवाल में, थीटा का मान आपको निकालना है, कौन कितना आएगा वो निकालना है। अब ये आपको पता होना चाहिए ट्रिग्नोमेट्री में फॉर्मूले हैं कि sine square theta plus cos square theta है वो एक होता है। इसमें शर्त क्या, ऐसा नहीं साइन स्क्वायर पैंसठ है इधर साइन स्क्वायर थर्टी दे रखा, लेकिन थीटा समान होना चाहिए, इधर पैंसठ है तो इधर भी पैंसठ चाहिए, तो ये पैंसठ है ना, तो कोई दिक्कत नहीं, फॉर्मूला मैच कर रहा है। Sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता तो ये एक बटा इस पूरे की वैल्यू एक हो गई, तो एक प्लस साइन पंद्रह कॉस पचहत्तर है, तो पता होना चाहिए आपको इसको कैसे सॉल्व करना है। साइन पंद्रह है, मैं क्या लिख सकता हूँ कॉस के फॉर्मेट में, क्या इसको लिख सकता हूँ, तो आप क्या कीजिएगा साइन पंद्रह को मैं पचहत्तर सॉरी नब्बे माइनस पचहत्तर कर देता हूँ। अब नब्बे माइनस पचहत्तर करेंगे तो कितना पंद्रह ही आएगा, साइन पंद्रह आएगा, ऐसा क्यों किया वो बताता हूँ। नीचे है कॉस पचहत्तर, अब इसको मेरे को काटना था, ठीक है। साइन नब्बे माइनस थीटा कितना होता है आप सभी को पता है, sine ninety minus theta cos theta होता है। थीटा नाइन्टी माइनस थीटा यानी पचहत्तर है, तो ये समान वैल्यू थे। साइन पंद्रह का मतलब मैंने लिख दिया नब्बे में से पचहत्तर माइनस किए हैं। अब साइन नब्बे माइनस जो पचहत्तर या फिर साइन नब्बे माइनस थीटा कितना होता है, कॉस थीटा होता है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ इसके स्थान पर कॉस पचहत्तर, ठीक है। साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा है, तो ये कॉस पचहत्तर हो जाएगा, तो ये हो गया आपके कॉस सेवेंटी फाइव, नीचे भी कॉस सेवेंटी फाइव।
अब प्लस देखिएगा कॉस पैंसठ बटा साइन पच्चीस। अब कॉस पैंसठ है तो ये मैं कॉस पैंसठ रहने देता हूँ, साइन में ही चेंज करता हूँ। साइन पच्चीस को मैं कैसे लिख सकता हूँ, साइन पच्चीस को मैं नब्बे माइनस पैंसठ लिख सकता हूँ। नाइन्टी में से पैंसठ माइनस होंगे तो कितने रह जाएंगे, पच्चीस रह जाएंगे। तो साइन नब्बे माइनस मैंने पैंसठ लिख दिया। अब इसको एक हो गया, एक बटा एक प्लस कॉस पचहत्तर ये कट गया, एक हो गया। अब देखिए कॉस पैंसठ बटा साइन नब्बे माइनस थीटा क्या, कॉस थीटा, इधर भी कॉस पैंसठ आ जाएगा, ये भी कट जाएगा तो एक हो जाएगा, बराबर में रूट थ्री टेन थीटा, एक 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 यानी तीन बट्टा रूट थ्री टेन थीटा। यहाँ से टेन थीटा आपको कितना मिल रहा है, तीन बट्टा रूट थ्री। अब हर का परिमीकरण कीजिएगा, रूट थ्री को मैं ऊपर नीचे गुणा कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मिल गया आपको तीन रूट थ्री बट्टा रूट थ्री रूट थ्री तीन हो गया, तीन से तीन कट हो गया, रूट थ्री। टेन थीटा की वैल्यू आपको रूट थ्री मिल चुकी है, टेन थीटा की वैल्यू आपको टेन थीटा बराबर रूट थ्री। अब टेन के किस एंगल का मान रूट थ्री होता है, तीस का मान तो एक बटा रूट थ्री होता है। आपको पूछा रूट थ्री तो किस एंगल का मान सिर्फ रूट थ्री होता है, तो वो होता है दोस्तों टेन सिक्सटी डिग्री। अब टेन सिक्सटी डिग्री है वो रूट थ्री है, तो साठ यहाँ पर थीटा यदि आप साठ रखेंगे उस केस में रूट थ्री आएगा, साठ करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, नीचे आपको एक कुछ व्यवस्था दी गई है, निम्नलिखित में से कौन सा x के दाईं ओर दसवें स्थान पर होगा, लेकिन आपको सवाल में क्या एक शर्त दे रखी है, सभी विशेष वर्णों को हटाना। विशेष वर्ण कौन से, जो आपका एक तो ये संख्याएं नहीं हो, सेकंड है जो आपके लेटर्स हैं, अल्फ़ाबेट नहीं हो इंग्लिश के, वो विशेष, जैसे कि ये आपका विस्मयादिबोधक है, हैशटैग है, स्टार है, इन सभी को आपको हटाना है, ठीक है। इसको हटाते हुए चलना, ऐसे नहीं आप सवाल में हटा रहे हो तो फिर वो टाइम ज़्यादा ले लेगा, डायरेक्टली आपको मान के चलना है कि ये हट चुका है और दसवां लेटर लेना है। एक्स के दाईं और दसवें स्थान पर, तो x कहाँ पर है, x आप कहेंगे ये रहा x, इसके दाईं ओर यानी इसके राइट साइड में दसवें स्थान पर। तो पहले ये तो मानना ही नहीं, पहला तो है ही नहीं, इसको हटा दिया आपने, क्योंकि ऑलरेडी सवाल बोल रहा है कि विशेष वर्ण हटाने हैं, तो पहला तो ये होगा, फिर दूसरा होगा, है सही नहीं, हटा दिया आपने, ये तीसरा है, चौथा है, पांचवा है, ये आपने हटा दिया, छठा है, सातवां है, आठवां, ये हटा दिया आपने, नौवां है, ये आपका दसवां आपको पूछा था वो आर हो जाएगा जो आपको सही दे रखा है सवाल में। दो संख्याओं का योग साठ है, मशप यानी आपका ये हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, एच सी एफ दे रखा है और एल सी एम दे रखा है, ये बारह है, ये बहत्तर है। दोनों संख्याओं के व्युत्क्रम का योग कितना होगा। अब संख्याएं मान लेता हूं मैं एक्स और वाई है, तो x plus Y बराबर आपको सिक्सटी दे रखा है संख्याओं का योग। अब संख्याओं का व्युत्क्रम का मतलब एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई निकालना है, यानी आपको निकालना है एक, एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई का मतलब क्या होगा, इसका एलसीएम लेंगे तो एक्स वाई है और ऊपर आपके वाई प्लस एक्स हो जाएगा। यानी आपको निकालना क्या है, एक्स ये निकालना है, एक्स प्लस वाई बट्टा एक्स वाई। अब देखिएगा एक्स प्लस वाई तो ऑलरेडी दे रखा है, दो संख्याओं के योग एक्स वाई आपने माना है, एक्स प्लस वाई साठ दे रखा है, एक्स प्लस वाई साठ दे रखा है। अब इन दो संख्याओं का गुणा आपको नहीं दे रखा है। अब पता होना चाहिए लसब गुणा मसब क्या होता है, तो दो एलसीएम गुणा एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या। तो यहाँ से इन दो संख्याओं का गुणा क्या है, बारह गुणा बहत्तर है, तो नीचे मैं क्या करूँगा, बारह गुणा बहत्तर कर दूंगा। इसको आप जब हल करते हो तो ये चला जाएगा आपके बारह का साठ में पाँच बार, नीचे बहत्तर है तो पाँच बटा बहत्तर हो गया, ऑप्शन दो करेक्ट है। अगला सवाल देखिएगा, एक त्रिभुज के कोण आपको तीन कोण दे रखे हैं और त्रिभुज के सबसे बड़े कोण की माप क्या होगी। इजी सवाल है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, आप कहेंगे 180 होता है। अब तीनों कोणों का योग कर दीजिएगा, ये दो एक्स डिग्री, फिर ये कोण है, फिर ये तीन कोण है। अब दो एक्स प्लस दूसरा कोण कितना है, तीन एक्स माइनस आठ प्लस तीसरा कोण कितना है, पाँच एक्स माइनस बारह, ये तीसरा, ये दूसरा, ये पहला, तीनों का योग करना है, एक सौ अस्सी आना है। देखिए दो और तीन कितने, पाँच, पाँच और पाँच कितने, दस, तो दस एक्स माइनस आठ और बारह दोनों ही माइनस में है तो जोड़ हो जाएगी माइनस ट्वेंटी बराबर वन एट्टी। ये कितना है, दस एक्स है, ठीक है। अब दस एक्स बराबर हो गया दो सौ, ये बीस इधर है, दो सौ हो गया। एक्स बराबर आप कहेंगे तो एक्स बराबर हो गया ट्वेंटी। आपको पूछे क्या है, सबसे बड़े कोण की माप, सबसे बड़ा कोण कौन सा होने वाला है, तो x की वैल्यू आपको ट्वेंटी रखनी है और देखते चलिए x twenty रखेंगे, दो गुणा ट्वेंटी, तो एक कोण तो आप कहेंगे ये आ गया चालीस, दूसरा कोण कितना आ गया, तीन गुणा ट्वेंटी यानी साठ माइनस आठ करेंगे तो ये कोण आपके आ जाएगा फिफ्टी टू, और तीसरा कोण है पाँच गुणा ट्वेंटी माइनस बारह, तो ये आपके हो जाएगा सौ माइनस बारह, यानी ये तीसरा कोण है जो कि अट्ठासी डिग्री का है, सबसे बड़ा कोण है। बाकी आपको प्रत्येक कोण निकालना ही नहीं, डायरेक्टली देखना, ये दो एक्स है, ये तीन एक्स है, मामूली माइनस हो रहा, आठ हो रहा, माइनस बारह, ये पाँच एक्स है, तो डायरेक्टली एक्स की वैल्यू यहाँ पर पुट कीजिएगा। अब दोस्तों देखते हैं अगला सवाल। ये आपकी ट्रिग्नोमेट्री का एक और सवाल आ गया है। इस सवाल में भी मिस्टेक है, किस प्रकार है देखते हैं। पाँच साइन चौदह डिग्री और सेक के अंदर आपको छिहत्तर डिग्री दे रखा है, थ्री कॉट पंद्रह डिग्री माइनस कॉट पचहत्तर डिग्री प्लस टू टेन पैंतालीस डिग्री है, इसकी वैल्यू निकालेगा। देखिए सबसे पहले तो पहला ही लॉजिक यूज लेंगे, पाँच साइन, देखिए चौदह और छिहत्तर दे रखा है, इसका मतलब इसका योग कितना है, ये नाइन्टी है कहीं ना कहीं, तो ये नाइन्टी डिग्री है, इसका मतलब वही खेल हो रहा है आपके नाइन्टी माइनस थीटा वाला। तो पाँच ये साइन चौदह को मैं क्या लिख देता हूँ, नाइन्टी माइनस नाइन्टी माइनस क्या कर दिया मैंने, छिहत्तर लिख दिया, इधर मैं सेक छिहत्तर कर देता हूँ। अब यहाँ से आप पहले इस वाले को मैं हल कर रहा हूँ एक बार व्यंजक को, पाँच sine ninety minus theta, sine ninety minus theta कितना होता है, तो आप कहेंगे साइन नाइन्टी माइनस थीटा होता है कॉस थीटा, तो कॉस छिहत्तर गुणा सेक छिहत्तर, तो ये आपको पता ही होगा, आपस में उल्टे ही होते हैं कॉस और सेक। कॉस छिहत्तर को मैं लिख सकता या फिर सेक को ही लिखूंगा, सेक क्या होता है, छेक क्षेत्र यानी एक बटा कॉस क्षेत्र होता है, जस्ट उल्टा होता है, सेक थीटा बराबर एक बटा कॉस थीटा। तो कॉस क्षेत्र छेक क्षेत्र कॉस क्षेत्र आपस में कट हो गई, तो ये हो गया आपके एक हो गया, तो पाँच गुणा एक तो एक पाँच हो जाएगा, तो ये पूरा सेक्शन आपके पाँच हो गया। अब इसको डिलीट कर देता हूँ, ये वैल्यू हो गई पाँच। अब देखिए सेकेंड वैल्यू और ये थर्ड वैल्यू, अब थर्ड देख लेते हैं, इसमें क्या खेल हो रहा है वो बताऊँगा। दो गुणा टेन पैंतालीस की वैल्यू एक होती है, तो दो गुणा एक ये हो गया आपके दो, तो ये देखिएगा एक हो गया पाँच, ये हो गया दो, ये पाँच और दो सात। अब ये डायरेक्टली गुणा में होना चाहिए, माइनस में होगा तो काम बनेगा नहीं। ये पाँच था, ये दो था, ये गुणा में होगा अलग। यदि माइनस में करते हो तो फिर आपको कॉट पैंतालीस की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, वो फॉर्मूले से निकालनी पड़ेगी आपको। कॉट पंद्रह को आपको लेना पड़ेगा, यानी पैंतालीस माइनस तीस करके आपको फिर ये फॉर्मूले से निकालनी पड़ेगी वैल्यू, तो पूरा वो अलग लंबा बन जाता है। जो आंसर दे रखा है वो दस किस अकॉर्डिंग दे रखा है, वो इसको मल्टीप्लाई ही किया गया है। जब ये इसके मध्य गुणा का निशान होगा तो क्या होगा, थ्री गुणा का निशान कीजिएगा, थ्री कॉट पंद्रह। अब कॉट पंद्रह को मैं क्या करता हूँ, वो नाइन्टी वाली टिक लगाता हूँ, पंद्रह पचहत्तर नाइन्टी वाली, तो थ्री कॉट ये मैं कर देता हूँ नाइन्टी माइनस पचहत्तर और गुणा कॉट पचहत्तर। अब थ्री, अब देखिए नाइन्टी माइनस पचहत्तर को मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉट नाइन्टी माइनस पचहत्तर, टेन पचहत्तर, टेन पचहत्तर गुणा कॉट पचहत्तर है। जब जस्ट उल्टे होते हैं तो ये एक हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो गया, तीन हो गया। ये पाँच था, तीन था, ये दो आ गया, पाँच और दो सात और तीन दस, यानी दस वैल्यू जब कब आएगी, इसके मध्य गुणा का निशान होगा। अदरवाइज ये आप गुणा का निशान नहीं लेते हो, माइनस करते हो, तो उस केस में दस नहीं आएगी, वो रूट में ही वैल्यू चली जाएगी, दस नहीं मिलने वाले। तो ये थोड़ा सवाल में ही मिस्टेक थी। अगला सवाल देखिएगा आप, सवाल है चार गुणा अड़तीस गुणा सात सौ चौंसठ गुणा बारह सौ छप्पन का इकाई अंक। अब इकाई पूछा नहीं, लास्ट वाला ये आपका इकाई यूनिट डिजिट पूछा है, तो इसमें आप क्या करेंगे, इकाई अंक यानी ये लास्ट वाला को ही गुणा करना है, बाकी का पूरी संख्या का आपको गुणा करने का कोई मतलब नहीं है, फालतू टाइम वेस्ट करने का। तो छः और चार का गुणा करेंगे तो डायरेक्ट आता है चौबीस। अब चौबीस में इकाई अंक क्या आ गया, चार आ गया। अब चार को आपके आठ के साथ गुणा करना है तो आप कहेंगे बत्तीस आ गया, बत्तीस में से आप दो लेंगे, दो का चार से सात करेंगे तो आठ आ गया, लास्ट वाला डिजिट आपको आठ मिल रही है। इस प्रकार डायरेक्ट करना है। फिर देखिएगा एक्स बट्टा दो प्लस दो बट्टा वाई बराबर आपके एक हो रहा है, वाई बट्टा दो प्लस दो बट्टा जेड बराबर एक है, जेड बट्टा दो प्लस दो बट्टा एक्स का मान क्या होगा। <laughs> भाई देखिएगा इसमें थोड़ा सा आप अपना दिमाग लगाएंगे तो फालतू टाइम वेस्ट होगा सवाल में, एग्जाम में। एग्जाम में वैसे ही आपको पता है सवाल ज़्यादा टाइम कम होते हैं, तो यहाँ पर आपका टाइम फालतू का ख़राब होने वाला है, क्योंकि वैसे इसके बिल्कुल एक लॉजिक लगाया गया, कुछ नहीं, रीजनिंग में मान सकते हो। इसमें यदि आप लेते हो कि ये समीकरण बनाते हो, क्योंकि एक्स पड़ा है, वाई पड़ा है, जेड पड़ा, समीकरण कितने बन रहे हैं, दो बन रहे हैं, वैल्यू आपके चर वेरिएबल कितने हैं, वेरिएबल आपके पास तीन हैं और समीकरण दो बन रहे हैं, तो हल होगा नहीं किसी भी कंडीशन में, जब बराबर होने चाहिए। यदि आपके पास चर राशियां तीन है, समीकरण तीन बने, उस केस में उन तीनों ही वेरिएबल एक्स वाई जेड का मान निकाल सकते हो। यहाँ पर आप निकालेंगे तो ये लॉजिक किस प्रकार देखिएगा, थोड़ा सा आप इसमें समानता देखिएगा किस प्रकार, एक्स बट्टा दो, वाई बट्टा दो, जेड बट्टा दो।
दो बट्टा वाई, दो बट्टा जेड, दो बट्टा एक्स। जब भाई दे रखा है इन्होंने कि एक्स बट्टा दो प्लस दो बट्टा वाई है, एक्स और वाई क्या है, वेरिएबल है, और उस केस में आंसर एक आ रहा है। यहाँ पर ये क्या कर रहा है, दो वेरिएबल चेंज करना है, वाई बट्टा दो प्लस जे दो बट्टा जेड, दो बट्टा दो यही है, दो यहाँ पर भी दो ऊपर भी है, यहाँ पर वाई जेड इस साइड एक्स पूछ लिया आपको, एक्स वाई जेड क्या है, तो ये एक आ रहा है। सेकंड में भी आपको ये एक दे रखा है, तो जेड बटा दो प्लस दो बटा एक्स भी एक होना चाहिए, क्योंकि समान ये आप चल रहे हो समान वैल्यू लेकर एक्स बटा दो, वाई बटा दो, जेड बटा दो, दो बटा वाई, दो बटा जेड, दो बटा एक्स, जब ये एक है तो ये भी एक होगा। डायरेक्टली आपको एक टिक करना था, फालतू समीकरण लगाना ही नहीं थे। कंप्यूटर के किस भाग को उसका मस्तिष्क कहा जाता है? कंप्यूटर का मस्तिष्क है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सबरीमाला मंदिर दोस्तों केरला में है। फिर एक और इजी सा सवाल आपको पूछ लिया है, इस सवाल में आपको जोड़ बाकी आना चाहिए, बाकी है ही कुछ नहीं। अब देखिए पाँच सही, ये मिश्र भिन्न पाँच सही दो बट्टा तीन दे रखा है, ये कितना हो जाएगा, पाँच सही दो बट्टा तीन का मतलब क्या है, पाँच प्लस दो बट्टा तीन है। इसको आप एलसीएम तीन बाकी करना क्या होता है, पाँच गुणा तीन करना प्लस दो करना, पंद्रह और दो सत्रह बट्टा तीन है। अब सत्रह में तीन का भाग देंगे तो ये कुछ पूरा तो नहीं जाएगा, पाँच पॉइंट छः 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 इस प्रकार आगे चलता जाएगा। अब इसके अंदर आपको ऐड करना है जीरो पॉइंट तिहत्तर, तो जीरो। अब देखिए जो भी ये हल रहता है दशमलव के अंदर, जस्ट आपको जो दशमलव दे रखे पॉइंट दे रखे उसके नीचे पॉइंट रखिएगा, फिर आपको तिहत्तर करना है। इसको जब आप ऐड करेंगे छः और तीन कितने, नौ, ये छः है। अब देखिए छः और सात कितने हैं, तेरह, फिर हासिल की एक है, तो छः पॉइंट तीन नौ छः आ गया। अब इसमें से आपको माइनस करना है छः पॉइंट तीन नौ छः, फालतू टाइम वेस्ट कर रहे हैं इसमें तो कुछ नहीं बाकी करनी है। अब छः में से तीन गए तीन, नौ में से दो सात हो गया, तीन में से दो, फिर छः में से तीन, तीन पॉइंट दो सात, ये आपको डायरेक्टली टिक करना है। अगला सवाल देखिएगा, गोबी मरुस्थल है मंगोलिया चाइना में, यानी एशिया में हो जाएगा। गोबी मरुस्थल कहाँ पर है, चाइना में है, मंगोलिया में जो एशिया में पड़ता है। अगला सवाल, एक क्लब में महिलाओं की संख्या का पुरुषों की संख्या से रेशियो तीन दो दे रखा है। हाल ही में तीन सौ महिलाएं क्लब में और शामिल हुई है और रेशियो पाँच दो हो गया। क्लब में अब महिला संख्या सदस्यों की टोटल संख्या क्या होगी, ये एक ईजी सा सवाल और हो गया। एक क्लब में महिलाओं की संख्या और पुरुषों की, ये आपके फीमेल हैं, ये मेल हैं, इनका रेशियो तीन और दो का है। अब हाल ही में तीन सौ महिलाएं और ऐड हुई, यहाँ पर फीमेल कितनी ऐड हुई है तो आप कहेंगे तीन सौ। ये जब ऐड हुई है फीमेल उस केस में रेशियो है तीन दो से पाँच दो का हो गया है। देखिए मेल ऐड नहीं हुए, मेल का रेशियो भी चेंज नहीं हुआ, फीमेल ऐड हुई है तीन से पाँच हो गया, तो आप क्या कहेंगे रेशियो में कितना बढ़ रहा है, दो का बढ़ रहा है। लेकिन सवाल कह रहा है कि हमने महिलाएं तीन सौ जोड़ी है, आप यहाँ पर रेशियो में दो बढ़ा रहे हो, इसका मतलब जो दो रेशियो बढ़ा है वो तीन सौ के इक्वल है। तीन सौ महिलाएं जुड़ी तब दो बढ़ा है, तो दो बराबर तीन सौ है, तो एक बराबर कितना है, एक बराबर आपके एक सौ पचास है। आपको पूछा है क्लब में अब महिलाएं, क्लब में पहले तीन थी अब पाँच हो गई हैं, एक की वैल्यू एक सौ पचास है तो पाँच की वैल्यू कितनी है, तो पाँच गुणा एक सौ आपको करना है, तो ये आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा सात सौ पचास वर्तमान में फीमेल हो चुकी है। अगला सवाल, श्वेता और हरीश ने अट्ठाईस हज़ार की आय का एक परियोजना पूरी की है। इस परियोजना में श्वेता ने बीस दिन और हरीश ने तीस दिन तक काम किया है। उनकी मजदूरी का रेशियो पाँच छः है और मजदूरी का देखिएगा यहाँ पर ये है आपके श्वेता, ये है हरीश। अब देखिए हो क्या रहा है, श्वेता और हरीश की मजदूरी का रेशियो है, यानी श्वेता को पाँच रुपये मिल रहा है तो हरीश है वो एक दिन में छः रुपये कमा रहा है, वो ज़्यादा कमा रहा है श्वेता से, ये इसका रेशियो हो जाएगा। अब ये काम भी कम कर रहे हैं ना, देखिए इस परियोजना श्वेता ने बीस दिन, श्वेता कर रही है बीस दिन काम कर रही है, ठीक है, हरीश काम कर रहे हैं तीस दिन। अब इनको टोटल अट्ठाईस हज़ार रुपये मिले इस योजना में, टोटल अट्ठाईस हज़ार का बेनिफिट हो रहा है, आपस में बांटना है, लेकिन ये इसको पाँच रुपये मिल रहा है, लेकिन काम किसने कितना दिन किया, बीस दिन का किया है, इन्होंने तीस दिन का किया है, इसको भी आप रेशियो में बांट दीजिएगा, इन्होंने काम किया है दो, इन्होंने काम किया है तीन। अब ये काम कितना हो गया, इनको पाँच रुपये मिल रहा है, दो काम किया है, पाँच गुणा दो दस रुपये मिलेंगे, इनको ने छः रुपये मिल रहा है, तीन काम किया है, छः गुणा तीन यानी अट्ठारह रुपये। अब इनका टोटल कितना हो रहा है, दस हो रहा है, अट्ठारह हो रहा है, यानी इनका हो रहा है अट्ठाईस, अट्ठारह और दस अट्ठाईस हो रहा है। ये टोटल इनको अट्ठाईस रुपये दोनों को मिल रहे हैं और टोटल है कितने रुपये, अट्ठाईस हज़ार है, तो ये अट्ठाईस हज़ार में अट्ठाईस का भाग देंगे तो आप कहेंगे ये एक हज़ार हो गया, ठीक है। अब एक हज़ार रुपये है एक यूनिट का मतलब आपको पूछा श्वेता के हिस्से में, श्वेता इधर देखिएगा दस आ रहा है, एक मतलब एक हज़ार दस मतलब दस हज़ार श्वेता को मिल गई, अट्ठारह गुणा हज़ार हरीश को मिल गई अट्ठारह हज़ार। फिर देखिएगा अगला सवाल, राज तरंगिणी के लेखक है, काफी एग्जाम आता है, कलन हो जाएगा। एक वस्तु का लागत मूल्य आपको दे रखा है जो अंकित मूल्य का पचहत्तर प्रतिशत है, लागत मूल्य है नहीं कॉस्ट प्राइस है, ठीक है, क्रय मूल्य कह सकते हो, लागत मूल्य अंकित मूल्य का जो प्रिंट रेट का पचहत्तर परसेंटेज है, आप सौ ही मान लीजिएगा, ठीक है, अंकित मूल्य का पचहत्तर परसेंटेज, अंकित उसमें मान लेते हैं सौ रुपये, ठीक है, तो उसकी कॉस्ट प्राइस कितनी है, लागत मूल्य कितना है, अंकित मूल्य का पचहत्तर परसेंटेज उसका लागत है, तो पचहत्तर करेंगे, सौ का पचहत्तर परसेंटेज यानी पचहत्तर रुपये उसका सीपी है। यदि पंद्रह परसेंटेज की छूट दी जाए, अब छूट दी जाएगी किसी को, भाई सौ रुपये उस वस्तु पर लिखे हुए हैं तो आपको बोल रहे कि पंद्रह प्रतिशत को आपको डिस्काउंट मिला तो उन सौ रुपये पर ही डिस्काउंट मिलेगा, तो कितने पे वो वस्तु उनके आएगी, किसी को बेच रहे हैं तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगी। अब ये सौ रुपये पर यदि पंद्रह प्रतिशत की आप छूट देंगे तो पचासी रुपये में आप कहीं ना कहीं बेच रहे हो। जब उसके पास दुकानदार के पास उसका क्रय मूल्य पचहत्तर था, उन्होंने पचासी में बेचे तो लाभ कितना हुआ, लाभ हो रहा है दुकानदार को पचहत्तर और दस ऐड करेंगे तो पचासी हो रहे हैं, यानी पचासी माइनस पचहत्तर है, दस रुपये का लाभ हुआ डायरेक्ट है। लाभ उनकी वस्तु कितने में पड़ रही थी, पचहत्तर की, दस रुपये कमाए हैं पचहत्तर पे, तो सौ पे कितना ये आपके हो जाएगा प्रतिशत, तो दस गुणा पचहत्तर बटा सौ करेंगे तो पच्चीस का भाग देता हूँ, पच्चीस ये आपके चार बार, ये तीन बार, तो ये कितना हो गया चालीस बट्टा तीन हो गया। अब चालीस बट्टा तीन आप भाग करेंगे, ये भी भाग पूरा नहीं जा रहा है, ये कुछ तेरह पॉइंट तीन तीन इस प्रकार जाएगा, ये लाभ हो जाएगा। डायरेक्टली आपको ऑप्शन सी करेक्ट करना था। अगला सवाल देखिएगा, ये भी एक हल वाला करना ही है, जोड़ बाकी आनी चाहिए आपको। छः बटा फाइव ऑफ यानी गुणा ही है ना, ऑफ का मतलब होता है का कहिए ऑफ कहिए, उसका इतना कि इसका गुणा है ये छः बटा पाँच ऑफ यानी एक बटा तीन।
प्लस दो बटा चार माइनस पाँच बटा छः ऑफ यानी ये इनके मध्य मल्टीप्लाई है, तीन बटा दस प्लस बारह बटा बीस माइनस एक बटा छः। अब इसको आपको हल करना है एलसीएम लेके, तो छः बटा पाँच ये एलसीएम लीजिएगा, ये हो जाएगा आपके बारह, इस साइड आप करेंगे तो ये हो जाएगा तीन और ये हो जाएगा सॉरी चार, ये आपके हो गया चार और इस साइड हो जाएगा आपके छः। फिर आप माइनस पाँच बटा छः कीजिएगा। इस प्रकार आपको बीस एल एलसीएम लेना है, दस का बीस में दो और तीन छः प्लस ये आपके बारह है माइनस एक बटा छः है। इस टाइप आपको जोड़ करते हुए चलना है, आंसर आ जाएगा। ज़्यादा इस सवाल में है कुछ नहीं, जोड़ बाकी है। निम्नलिखित में से कौन भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति हैं? डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी हो जाएगा। यदि साइन थीटा तीन बटा चार है, कॉस थीटा पाँच बटा चार है, तो एक प्लस टेन थीटा बटा एक माइनस कॉट थीटा। दोस्तों गलत मत कर देना, एक माइनस टेन मत मान लेना, ये कॉट दे रखा है, जल्दबाजी में क्या करते हो, यहाँ भी टेन नीचे भी टेन मान मत लेना। देखिए साइन थीटा बटा कॉस थीटा क्या होता है, आपको टेन थीटा की वैल्यू मिल जाएगी, साइन थीटा बटा कॉस थीटा याद रखिएगा टेन थीटा होता है ये समीकरण फॉर्मूला। तो साइन थीटा जब आपको तीन बटा चार दे रखा है, भाग कॉस थीटा पाँच बटा चार करना है, उस केस में आपको टेन थीटा की वैल्यू मिल रही है, भाग करना है, गुणा में उल्टा हो जाएगा चार बटा पाँच है, चार से चार गया, टेन थीटा की वैल्यू आपको मिल गई यहाँ से तीन बटा पाँच। अब टेन थीटा की तीन बटा पाँच है, टेन और कॉट आपस में उल्टे होते हैं, नीचे कॉट दे रखा है तो कॉट थीटा कितना हो जाएगा, पाँच बटा तीन हो जाएगा। कॉट और टेन की वैल्यू जब आपके पास पता है, ये वैल्यू यहाँ पर पुट करनी है, एक प्लस टेन थीटा यानी तीन बटा पाँच, ठीक है। अब भाग देना है आपको, नीचे भाग दे रहा हूँ मैं, एक माइनस पाँच बटा तीन। अब इसको आप हल करेंगे, एलसीएम मैंने पाँच ले लिया तो एलसीएम पाँच है तो पाँच प्लस तीन यानी आठ बटा पाँच हो गया ऊपर, और भाग दीजिएगा यहाँ पर, ये एलसीएम तीन आ जाएगा, तीन माइनस पाँच है तो इसको आप कह सकते हो माइनस दो बट्टा तीन। अब इसको आप मल्टीप्लाई उल्टा करेंगे तब हो जाएगा आठ बट्टा पाँच गुणा माइनस तीन बट्टा दो, ये भाग में था ना, गुणा किया तो माइनस तीन ऊपर दो नीचे। अब ये हो जाएगा आपके चार और तीन बारह, माइनस बारह बट्टा पाँच, ऑप्शन एक करेक्ट है। तो ये आप जोड़ कर सकते थे, बाकी वैल्यू निकालनी थी, साइन बट्टा कॉस टेन होता है ये पता था आपको। निम्नलिखित में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? नहीं का पूछा है तो स्थायी सदस्य आपको पता पांच संयुक्त राष्ट्र के स्थायी सदस्य हैं। नहीं जापान हो जाएगा, China, United State, US, UK है, यूएस है, फ्रांस है, रशिया है, ये आपके स्थायी हैं। फिर अगला देखिएगा, पांच अंकों की वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे सात से विभाजित करने पर छः है वो रिमाइंडर रहता है। अब देखिए पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या है कौन सी, तो आप कहेंगे ये तो ईजी है, दस हज़ार है, इतना ही पूछा था तो आप दस हज़ार कहेंगे, लेकिन ये तो दूसरी वाले दूसरी क्लास वाले बता देते हैं। पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या वो तो दस हज़ार है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे सात से विभाजित कर रहे हो आप, सात से विभाजित कर रहे हो, रिमाइंडर आपको छः बचना चाहिए, लेकिन ये दस हज़ार नहीं होगी। आपको पूछा है कि वो कौन सी है? दस हज़ार से दस हज़ार तो शुरुआत होती है, वो संख्या दस हज़ार से बड़ी होगी कि पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या तो दस हज़ार होती है, लेकिन उसको सात से विभाजित करेंगे तो छः आपको रिमाइंडर बचना चाहिए। मैं मान लेता हूँ, मेरे को पता नहीं है संख्या, मैं मान लेता हूँ कि दस हज़ार ही है, तो दस हज़ार में यदि आप सात का भाग देंगे तो एक बार भाग ही दे दीजिए भाई, पूरा का पूरा नहीं जाता है, लेकिन आपकी समझ के लिए बता देता हूँ। ये भाग दे के दस हज़ार, भाई दस हज़ार ही नहीं लिखा जा रहा, सात बट्टा ये देखिएगा दस में सात का भाग देंगे तो आप कहेंगे एक बार गया, पीछे आपका कितना रह गया, तीन रह गया। अब सात का तीस में भाग देंगे तो ये आपके चार बार चला जाएगा, ठीक है, अट्ठाईस, ये दोनों ही, ये आ गया, ये यहाँ आ गया, ये दोनों गए। अब शेषफल दो दो है ना, ये आपके आ जाएगा। अब फिर आपके भाग चला जाएगा, सात का दो बार चौदह है, पीछे छः, ये आ गया आपके जीरो। अब सात का आप साठ में देंगे तो आपके हो जाएगा आठ बार चला जाएगा छप्पन, पीछे रहा चार, शेषफल यहाँ पर कितना रह रहा है, चार रह रहा है। आपको क्या बता रहा सवाल कि शेषफल तो छः चाहिए। जब आप दस हज़ार में सात का भाग देते हो उस केस में आपके पास रिमाइंडर चार रह रहा है, आपको छः शेषफल चाहिए। इसका मतलब क्या है, दो ज़्यादा रिमाइंडर रहना चाहिए। दो ज़्यादा कब रहेगा, जब दस हज़ार में दो ज़्यादा होगा। दस हज़ार दो होता यदि तो यहाँ पर आपको रिमाइंडर मिलता छः, आपको छः चाहिए। उस केस में दस हज़ार प्लस दो करना होगा, चार आ रहा है, दो ज़्यादा होना चाहिए, उस केस में आपका छः रहेगा, तो दो ऐड कर दीजिएगा दस हज़ार में, दस हज़ार दो सबसे छोटी संख्या होने वाली है पाँच अंकों की, जिसमें सात भाग देने पर रिमाइंडर छः रहता है। किस भारतीय राज्य में सबसे लंबा मेनलैंड सागर तट है? गुजरात में हो जाएगा। अगला सवाल, महात्मा गांधी ने, रोकिए एक मिनट, महात्मा गांधी ने साबरमती से लेकर दांडी तक प्रसिद्ध नमक मार्च शुरू किया है। दांडी गुजरात के किस जिले में है? नवसारी जिले में है, काफ़ी बार बताया मैंने आपको। निम्नलिखित में से कौन सहजीवी संबंध को दर्शाता है? काई हो जाएगा। उस विकल्प का चयन करें जिसका संबंध है वो सेम रहता है जो इसका इसके साथ है। अब देखिए पेडियाट्रिक्स का मतलब क्या होता है? बाल चिकित्सा विज्ञान है, बच्चों के लिए बाल चिकित्सा रहती है ना, वो पेडियाट्रिक्स है जो चिल्ड्रन के लिए। इसी प्रकार न्यूरोलॉजी किन के लिए है? मस्तिष्क के लिए, ब्रेन के इलाज के लिए न्यूरोलॉजी है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 किस शहर में आयोजित किए गए थे? यूथ गेम्स 2020 खेलो इंडिया गुवाहाटी में हुए हैं। नेक्स्ट 2022 में ये हरियाणा में होंगे। अगला देखिएगा, उस विकल्प का चयन करें जो ये वाला आपने देखा ही होगा, रीजनिंग का है, तो इसमें कौन सा आएगा? ऐसे सवाल में क्या करना, सबसे पहले तो आपको काउंट करना हो कितने रहे हैं ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, तो अट्ठारह ये टोटल लेटर्स हैं। अट्ठारह में से आपको कुछ अलग अलग पेयर्स जोड़े बनाने हैं। अट्ठारह में कितने का बन सकता है? यदि मैं तीन का बन, छः का भाग दूँ तो तीन तीन के, क्योंकि तीन का भाग अट्ठारह में जा रहा है तो तीन तीन के पेयर बन सकते हैं इजीली आपकी। तो यहाँ पर आप ऑप्शन को ट्राई करना होगा, और हिट एंड ट्राई वाला ही सिस्टम है, ऑप्शन को आप ट्राई कीजिएगा।
तो ए का है, ए जैसे कि मैं ये रखेंगे ना तो सी बी बी, फिर बी ए सी, इस प्रकार उल्टा। लेकिन जब इसको आप ट्राई करेंगे सी ए बी हो गया, फिर यहाँ पर सी रखेगा ए सी, उसके बाद बी ए बी हो गया, उसके बाद सी सी ए बी। अब आप रख के ट्राई कीजिए, ये क्या हो रहा है, C A B B A C, C A B B A C, उसके बाद C A B B A C, ये सही आपका एक क्रम बन रहा है। कुडनकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना किस राज्य में है, इससे संबंधित अलग से वीडियो बनाया हुआ है। जितने भी नाभिकीय रिएक्टर हैं आपके 22 रिएक्टर हैं, 7 प्लांट हैं, कुडनकुलम तमिलनाडु में है। चित्रकला की पटचित्र शैली किस राज्य की सबसे पुरानी और लोकप्रिय कला है, उड़ीसा की है पटचित्र। फिर है कि महारत्न केंद्रीय जो महारत्न कंपनी है उनमें से कौन सी शामिल है महारत्न में, कोल इंडिया लिमिटेड ऑप्शन के अकॉर्डिंग हो जाएगा। यदि किसी व्यक्ति का द्रव्यमान पृथ्वी की सतह पर 60 किलोग्राम है तो चंद्रमा की सतह पर उस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना होगा, याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होना है। स्टूडेंट क्या कर देते हैं, डायरेक्टली छः का भाग देते हैं कि एक बटा छः होता है और दस आ जाता है। देखिए जब इसमें न्यूटन दे रखा होता है ना, किलोग्राम जब वस्तु का भार है, भार होता है ना, भार के केस में वो आपके चंद्रमा पर एक बटा छः हो जाता है पृथ्वी का। लेकिन द्रव्यमान किसी भी आप उपग्रह पर या फिर ग्रह पर चले जाएंगे, द्रव्यमान सभी जगह सेम रहता है। तो द्रव्यमान तो सेम रहता है, द्रव्यमान की यूनिट याद रखिएगा किलोग्राम देखने को मिलती है। और जब आपको ये एक बटा छः करना हो तो उस केस में आपको भार की यूनिट न्यूटन मिलेगी देखने को एक तरीके से। तो साठ किलोग्राम कहीं पर भी है वो साठ के जी रहेगा। भार के केस में आप न्यूटन में छः का भाग देते हैं। भारत में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, शिमला में है दोस्तों। फिर है 180 भाग दो की घात तीन प्लस तीन की घात दो प्लस, बिल्कुल इजी सवाल पूछे गए, ये आप सॉल्यूशन ही तो करना है। इसमें क्या करना है, 180 है, भाग देना है। सबसे पहले कोष्टक बोडमास का नियम याद रखिएगा। बोडमास कहता है ब्रैकेट को हल कीजिए, फिर आपको भाग गुणा जोड़ बाकी करना होता है। दो की घात तीन कितना होता है, आठ होता है। तीन की घात दो कितना होता है, तीन का स्क्वायर कितना, नौ हो गया। फिर एक प्लस सैंतीस माइनस बीस, अब आठ और ये आपके हो गया एक सौ अस्सी भाग कितना हो गया, नौ दूनी अट्ठारह प्लस सैंतीस माइनस बीस है, तो ये आप कहेंगे एक तरीके से सत्रह ही हो गया है। अब देखिएगा 180 में 18 का भाग देंगे कितनी बार, 10 बार चला गया, 10 प्लस 17 है, ये आपके हो जाएगा 27 आंसर। नेक्स्ट हम देखिएगा यहाँ पर उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्न श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकता है। ये भी एक इजी सा हो जाएगा। देखिए बी के बाद होता तो सी है, लेकिन इन्होंने डी किया। डी के बाद क्या होता है, ई होता है, एफ एक ज़्यादा कर रहा है, एफ के बाद जी होता है, एच किया, एच के बाद क्या होता है, आई होता है, लेकिन वो क्या करना चाहिए, जे एक ज़्यादा करना चाहिए। जे तो आप कहेंगे सभी में है, ये हट रहा है, इसको हटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अब नेक्स्ट है जेड के बाद क्या माइनस कर रहा है, वाई एक कम किया, फिर वाई के बाद एक्स किया, एक्स के बाद डब्लू किया, डब्लू से कम क्या होता है, वी होता है, तो जे के बाद वी, लेकिन जे वी दो में आ रहा है, मैंने तीसरे तक जाना पड़ेगा। ए के बाद बी होता है, लेकिन ये सी कर रहा है, ठीक है। सी के बाद डी होता है, एक ज़्यादा ई कर रहा है, ई के बाद एफ होता है, जी कर रहा है, जी के बाद एच होता है, लेकिन एक ज़्यादा करना आई करना है, तो आई करेंगे, जे वी आई करते हुए आंसर सही कर देंगे आप। लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है, तो आप कहेंगे लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या पाँच बावन हो सकती है। फिर देखिएगा चौंतीस सौ की राशि पर चार वर्ष का साधारण ब्याज छः सौ अस्सी रुपये, तो ब्याज की दर ज्ञात करना है। तो ये आपका सेम हो जाएगा प्रिंसिपल गुणा रेट गुणा टाइम बट्टा सौ बराबर एस आई। तो साधारण ब्याज आपको छः सौ अस्सी दे रखा है, ठीक है, और पी प्रिंसिपल आपको चौंतीस सौ रुपये दे रखा है। रेट आपको पता करनी है कितनी होगी जब टाइम चार वर्ष का है, तो ये आपको दे रखा है बट्टा सौ छः सौ अस्सी। अब इसको आपको सॉल्व करना है, ये जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। अब रेट ही तो निकालनी है, रेट यहाँ से आप निकाल दीजिएगा, ये आर बराबर छः सौ अस्सी भाग चौंतीस गुणा चार, या अब ये डायरेक्ट भाग जा रहा है, चौंतीस गुणा दो अड़सठ है, बीस भाग चार यानी पाँच प्रतिशत आपके रेट हो, तो फाइव प्रतिशत हो गई, ठीक है। अगला सवाल, सामान्य रूप में केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों में सबसे उपयुक्त औसत मान आपको निकालना है केंद्रीय प्रवृत्ति की माप में। तो देखिए औसत होता है क्या, औसत को माध्य बोलते हैं आप केंद्रीय प्रवृत्ति के माप में, माध्य है वही एवरेज है। माध्य का क्या होती है, जब आप बढ़ते क्रम में एडजस्ट करेंगे तो बीच वाली, सबसे बीच वाला आपको पद है वो माध्यिका होती है। बहुलक क्या होता है, जो सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, रिपीट हो रहा है। प्रास क्या होती है, सबसे छोटी बड़ी संख्या के मध्य अंतर रेंज रहती है, वो आपकी प्रास रहती है। और अब देखिए माध्य बहुलक माध्यिका के मध्य क्या रिलेशन है, यहाँ से एग्जाम में आपके सवाल पूछा भी गया है एनटीपीसी में, तो ये फॉर्मूला मैं बता देता हूँ, आप भूलना मत। देखिए बहुलक है, शुरुआत बहुलक से करते हैं, ठीक है। बहुलक बराबर क्या होता है, बहुलक बराबर, बहुलक से शुरुआत के नहीं, बहुलक बराबर तीन गुणा माध्यिका, क्या माध्यिका माइनस दो गुणा माध्य। तो बहुलक बराबर तीन माध्य का दो माध्य माइनस करते हुए बहुलक बराबर तीन गुणा माध्य का माइनस दो गुणा माध्य है, ये इसका सही फॉर्मूला। फिर अगला देखिएगा, लेखक का मतलब संबंध कलम से है तो दर्जी का, लेखक लिखने का काम किससे, कलम से, दर्जी कपड़ा बनाने के काम किससे, सुई और धागे से, सुई है। फिर देखिएगा पचास लड़कियों और सत्तर लड़कों की एक कक्षा में एक संगीत कार्यक्रम प्रायोजित किया है। यदि चालीस फीसदी लड़कियों और पचास प्रतिशत लड़कों ने कार्यक्रम में भाग लिया तो कक्षा का लगभग कितने प्रतिशत हिस्सा कार्यक्रम में उपस्थित हुआ है। अब देखिएगा है कितना, सात और पाँच बारह, एक सौ बीस है टोटल। पचास लड़की सत्तर लड़कों की कक्षा है, उसमें से संगीत कार्यक्रम में भाग ले रहे हैं चालीस प्रतिशत लड़की, यानी पचास प्रतिशत तो टोटल है। पचास का चालीस प्रतिशत निकालना आपको, पचास तो टोटल लड़कियां हैं ना, लड़कियां भाग कितनी ले रही हैं, इनका चालीस प्रतिशत है, तो ये बीस पर, बीस लड़कियां भाग ले रही हैं, लड़के पचास प्रतिशत ले रहे हैं, लड़के हैं सत्तर, सत्तर का पचास प्रतिशत यानी आधा करना है, सत्तर का आधा कितना हो जाएगा आप कहेंगे पैंतीस हो जाएगा। तो लड़के कितने भाग ले रहे हैं, पैंतीस, लड़कियाँ बीस ले रही हैं, तो कक्षा का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा लिया है, तो बीस और तीस पचास पाँच पचपन, पचपन जनों ने हिस्सा लिया है टोटल एक सौ बीस में से। अब एक पचपन आप भाग देंगे, ये गुणा करते हुए नहीं निकालेंगे प्रतिशत, तो ये पूरा तो नहीं निकलेगा आपके पचपन बटा ये आप करेंगे तो कुछ ये समथिंग आपको लगभग दे रखा होगा सवाल, लगभग कितना है, तो ये कुछ पैंतालीस पॉइंट कुछ आता है आठ के करके कुछ, तो ये पैंतालीस पॉइंट आठ है, तो ये लगभग छियालीस के इक्वल है, तो लगभग आपको बताना था, एग्जैक्ट फिगर नहीं आई है। उस विकल्प का चयन करें, ये भी आपको विकल्प का चयन करते हुए रीजनिंग का संबंध है रिलेट करते हुए, तो ये इक्कीस का संबंध ग्यारह से है तो इकतीस है, वो किस प्रकार रिलेट हो रहा है वो बताना है। अब देखिए इसमें कर क्या रहा है वो देखना आपको। ग्यारह है, ग्यारह में से दो गुणा करता हूँ, ग्यारह दूनी कितने होते हैं बाईस होते हैं, लेकिन एक कम किया है, दो गुणे से एक कम किया है। इस वाली संख्या का दोगुना इकतीस से एक कम कर रहे हैं ना, एक कम होना चाहिए, नहीं संख्या का दोगुना यदि बत्तीस है तो बत्तीस किस संख्या का दोगुना सोलह का, तो सोलह यहाँ पर हो जाना चाहिए। सोलह का दोगुना बत्तीस है लेकिन एक कम आ गया है इकतीस। इस प्रकार ग्यारह का दोगुना बाईस है, आ रहा कितना एक कम आ रहा इक्कीस है, इसी प्रकार सोलह हो जाएगा। फिर देखिए कि यहाँ पर ये एक आपका प्रश्न चिन्ह वाला फिर रीजनिंग का सवाल आया है अट्ठाईस आठ छः, इसको पोज करके आप लॉजिक निकालिए, मैंने यहाँ पर लॉजिक निकाल दिया है, वो क्या है बता देता हूँ, बाकी पोज करके आप भी सोचिएगा क्या एग्जैक्ट इसका लॉजिक हो सकता है। लॉजिक ये है दोस्तों, आपको क्या करना है, सबसे पहले तो नीचे का स्क्वायर कीजिएगा, ठीक है, ये स्क्वायर करते हो छः का स्क्वायर कितना है छत्तीस हो जाता है, छत्तीस में से आप आठ माइनस करते हो तो आप कहेंगे अट्ठाईस मिल जाएगा। इसी प्रकार नौ का स्क्वायर कीजिएगा आप, नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी, अब इक्यासी में से आप यदि ये अट्ठारह माइनस करते हो तो ये आपको क्या मिलेगा सिक्सटी थ्री मिल जाएगा। इसी प्रकार तेरह का स्क्वायर कीजिएगा, तेरह का स्क्वायर होता है आप कहेंगे वन सिक्सटी नाइन, तेरह मल्टीप्लाई तेरह एक सौ उनहत्तर होता है। अब एक सौ उनहत्तर में से एक संख्या माइनस करनी है आपको नाइन्टी फोर रहने वाला है, तो वो संख्या क्या होगी एक सौ उनहत्तर माइनस नाइन्टी फोर हो जाएगी एक तरीके से, तो माइनस नाइन्टी फोर करेंगे तो आपको मिल जाएगा वो संख्या पिचहत्तर है। तो ये लॉजिक है, एग्जाम में आप सभी को नहीं याद, जो एग्जाम के समय आपका कैसा प्रेजेंस ऑफ माइंड है वो डिपेंड करता है उस समय, लेकिन ये बाद में आप लॉजिक लगा सकते हो, थोड़ा टफ कह सकते हो। सबसे पहले इसका स्क्वायर किया और आठ माइनस किया, नौ का स्क्वायर किया, अट्ठारह माइनस किया, तेरह का स्क्वायर किया, यहाँ पर किसको माइनस करें कि नाइन्टी फोर आ जाए, अब ये आपकी सेवेंटी फाइव हो जाएगा। फिर देखिएगा पी क्यू और आर का भाई है, ये आपस में भाई हो जाएंगे सारे, ठीक है, ये बैठा देता हूँ। पी क्यू और आर का भाई, पी है वो क्यू और आर का भाई है, ये पी हो गया, ये भाई है क्यू एंड आर का, तो पी है क्यू और आर का भाई, ये आपस में भाई हो गए सर। या फिर हो सकता है कि ये बहन भी हो, पी क्यू और आर का भाई है, इसका मतलब ये बहन फीमेल भी हो सकती है, लेकिन ये तीनों को मान के चलना है कि भाई बहन है। एस आर की माँ है, एस है जो आर की माँ है, इसका मतलब एस है वो क्यू की भी माँ है, पी की भी माँ है, इन सभी की एस क्या है, माँ है। फिर है टी पी का पिता है, टी है वो पी का पिता है, इसका मतलब वो टी है इन सभी का पिता है, पी का भी है, क्यू का भी है, आर का भी ये पिता है, सभी का पिता है टी। जब पी पी का पिता है तो क्यू और आर का भी होगा, क्योंकि आपस में भाई बहन है। तो आपको बोला है कि कौन सा कथन सत्य नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है। देखिए सत्य में पहला कथन है टी क्यू का पति है, टी यह रहा, क्यू यह रहा, क्यू तो इनके पुत्र है या फिर बेटे बेटी हो सकता है, पति थोड़ा ही है, टी पति है एस का।
और एस पी की माँ है, एस है, पी की क्या क्यू आर सभी की माँ, इन तीनों के ऊपर वालों की सही है। टी एस का पति है, टी है एस का बिल्कुल पति है, टी क्यू का पिता है, टी पी का पिता है, क्यू का पिता, आर का पिता, ये तीनों करेक्ट है, ये आपको गलत दे रखा है स्टेटमेंट। फिर अगला देखिएगा, यहाँ पर पूछा है वो सेम ही कौन सा स्पेलिंग नहीं बन रही है, तो ये टी ओ you ji H है, इसमें आप देखिएगा ओ नहीं है, ठीक है, ओ यहाँ पर नहीं है तो ये स्पेलिंग नहीं बनेगी। फिर अगला सवाल है कौन सा यहाँ पर असंगत है, गिफ्ट है, गिफ्ट पैकिंग होता है रैप करके ऊपर ऊपर रैपिंग की जाती है, गिफ्ट रैप हो जाएगा। हेड है, हेड आप हेड के ऊपर क्या कैप लगाते हो, और हैंड है, हैंड के ऊपर आप क्या ग्लव्स लगाते हो, पेपर के ऊपर क्या नॉट लगाते हो, नहीं पेपर के ऊपर नॉट, आ, ये नॉट अलग हो जाएगा, पेपर अलग चीज़ है, उस पेपर के ऊपर क्या आ रहा वो आपको देखना है, ये मैच नहीं कर रहा, बाकी सभी के मैच कर रहा है। नीचे दी गई आकृति में त्रिभुजों की टोटल संख्या है, तो ये आप ट्रिक पता ही होगा। जब इस प्रकार आपको कोई भी आकृति मिले जिसमें जैसे कि ये कितने हैं, तीन लाइन है ना बीच में, एक दो तीन, त्रिभुज कितने, एक दो तीन चार, इन सभी को ऐड करना है, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, कितने हो गए, चार और तीन सात, सात और दो नौ, नौ एक दस, यानी इसमें टोटल त्रिभुज है दस। इस प्रकार टोटल बंद कितने रहे हैं, एक दो, ये तीन बने, यानी दस प्लस दस प्लस दस, तीस त्रिभुज तो ये हो गई। अब तीस, ये भी एक त्रिभुज है ना, तीस तो ये अलग अलग हो गए सभी में, ये त्रिभुज है, इसमें भी तीस, इसमें भी तीस, इसमें भी तीस है। अब बीच वाला ये भी एक त्रिभुज आप देख लो तो ये इकतीस है, ये बड़े वाला भी एक त्रिभुज है तो ये बत्तीस है। टोटल त्रिभुज कितने हो गए, बत्तीस हो गए। अब अगला देखिएगा, पांच छात्र एक पंक्ति में बैठे हुए हैं, तो ये पांच छात्र, इसको थोड़ा ऐसे कर देते हैं, पांच छात्र एक पंक्ति में, एक ही रो में बैठे हुए, इस प्रकार एक ही पंक्ति में है वो। सुनील न तो आस्था के और न ही श्याम के बगल में बैठा है, तो सुनील को हटाई देते हैं, कौन किसके पास में। आस्था श्याम के बगल में बैठी है, तो वो पंक्ति के बाएं सिर पर बैठी है। अब थोड़ा ये सही है ना, आस्था श्याम के बगल में बैठी है और वह पंक्ति के बाएं सिरे पर बैठी है। बाएं सिरे पर कौन बैठी है, आस्था। ये आपका लेफ्ट हैंड है, ये है राइट हैंड। दायां का मतलब है राइट, बायां का मतलब है लेफ्ट, कंफ्यूज मत होना। आस्था श्याम के बगल में बैठी है और वह पंक्ति के बाएं सिरे पर बैठी है। आस्था है पंक्ति के बाएं सिरे पर, ये आपके आस्था विराजमान है यहाँ पर। श्याम के बगल में, यानी श्याम भी इनके जस्ट पास में ही होगा, श्याम भैया श्याम के बगल में, और पंक्ति के बाएं सिरे पर बैठी, तो पंक्ति के बाएं सिरे पर बैठा दिया आस्था को। सुनील मंजित के बगल में बैठा है, मंजित पंक्ति के ठीक बीच में बैठा है। मंजित है ये मंजित भाई पंक्ति के ठीक बीच में बैठा है और वह अमिता के बगल में नहीं बैठा है। इनमें से कौन सुनील के बगल में बैठे हैं ये आपको देखना है। देखिएगा क्या बोल रहा है, सुनील मंजित के बगल में बैठा है। अब मंजित है ये, मंजित ठीक बीच में है। टोटल है कितने, आस्था, मंजित और सुनील है, श्याम है, अमिता है, ये सभी हैं। तो देखिए बीच में कौन है, मंजित है। इधर आपके आस्था आ गई, श्याम आ गई, मंजित आ गई, तो मंजित को अपन ने पंक्ति के ठीक बीच में रख दिया और सुनील है वो मंजित के बगल में, तो हो सकता है कि सुनील यहाँ पर भी बैठा हो मंजित के बगल में, या फिर सुनील यहाँ पर भी हो। लेकिन क्या दे रखा है, अमिता के बगल में नहीं बैठा है, तो सुनील यहाँ है, अमिता यहाँ रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो सुनील है यहाँ पर, वो अमिता के बगल में नहीं है, मंजित के बगल में है। और इनमें से कौन सुनील के बगल में बैठा है, तो सुनील के बगल में कौन है, मंजित है, श्याम भैया है। भाई अमिता भी है सवाल में, क्या गलत कर दिया। इस सवाल को दोबारा करते हैं, थोड़ा समझते हैं। देखिए सवाल में अपन ने मिस्टेक क्या की, तो पहली कंडीशन वो देखी ही नहीं, पहली कंडीशन देख लेते तो इजी हो जाता, मैंने डायरेक्टली आगे ले लिया था। तो सवाल में एक्चुअल में कंडीशन है कि आस्था श्याम के बगल में बैठी है, पहली कंडीशन देख लें, उस बाद में देखेंगे। पहले देखते हैं आस्था श्याम के बगल में बैठी है और पंक्ति के बाएं सिरे पर, ये पूरी आपकी रो है, ये आपका लेफ्ट सिरा है, ये राइट सिरा है। आस्था क्या है, पंक्ति के बाएं सिरे पर है, तो ये तो आस्था विराजमान है यहाँ पर, ठीक है। शुरुआत में आस्था बैठ गई यहाँ पर, पंक्ति के बाएं सिरे पर है। और क्या देर का, आस्था श्याम के बगल में, इसका मतलब आस्था के इधर तो श्याम होगा नहीं, बगल में है तो श्याम यहाँ पर होने वाला है, क्योंकि आस्था अपने आप में एक सिरे पर बैठी हुई है, तो श्याम के बगल में तो श्याम जस्ट इनके पास में है, ठीक है। और फिर क्या दे रखा है, सुनील मंजित के बगल में बैठा है, मंजित पंक्ति के ठीक बीच में। टोटल है कितने, पांच जने हैं, मंजित यहाँ पर है बीच में, दो इस साइड आ जाएंगे, दो इस साइड आने वाले हैं, तो टोटल पांच हो गए। मंजित, ये मंजित भाई बीच में बैठ चुके हैं, ठीक है। अब क्या दे रखा है, मंजित पंक्ति के ठीक बीच में, सुनील है वो मंजित के बगल में। अब सुनील है वो मंजित के बगल में बैठा है, तो सुनील कहाँ बैठ सकता है, दे रखा है कंडीशन, सुनील न तो आस्था के और न ही श्याम के बगल में, मतलब सुनील इधर तो नहीं भटकेगा, सुनील इस साइड है, आस्था और श्याम के बगल में नहीं है। पहले ही सवाल में कंडीशन दे रखी है, न तो आस्था और न ही श्याम के बगल में। आगे दे रखा है कि सुनील मंजित के बगल में, जब मंजित बीच में आ गया और सुनील यहाँ पर बैठेगा, पक्का है, सुनील मंजित के बगल में बैठा है। मंजित पंक्ति के ठीक बीच में अमिता बैठा है और वह अमिता के बगल में नहीं बैठा, मंजित अमिता के बगल में नहीं तो अमिता वो बच गई, वो यहाँ पर आ जाएगी जो मंजित इनके पास में नहीं। पूछा क्या है, कौन सुनील के बगल में है, सुनील भैया के एक तो है मंजित बगल में, एक है अमिता बगल में, तो मंजित और अमिता इस प्रकार ये करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, चार अक्षर दिए गए हैं और तीन एक समान है, चौथा यहाँ पर असंगत है। अब देखिए आई, आई के बाद जे, जे उसके बाद के एल, इस प्रकार ले रहा है ये, ठीक है। ए के बाद बी यहाँ पर होना, लेकिन यहाँ पर बी है, फिर सी डी हो रहा है। एम के बाद ई, ये लीजिए क्योंकि ये अलग लॉजिक है। ई के बाद एफ, एफ के बाद जी एच हो रहा है। इसका मतलब एम के बाद यहाँ पर क्या होना चाहिए, एन होना चाहिए। इस प्रकार एम एन, एन के बाद क्या होना चाहिए, ओ, ओ के बाद होना चाहिए पी। तो ये एग्जैक्ट होगा, जिस प्रकार ऊपर वाले हैं नीचे वाला है।
ऊपर वाले नीचे वाले की आई के बाद जे एक छोड़ कर है तो एम के बाद ओ नहीं, एम के बाद क्या होगा, एम एन होता है तो एन यहाँ पर हो जाएगा। फिर एन के बाद ओ है, जैसे जे के बाद के आगे आया तो ओ आ गया आगे, फिर पी आएगा, ठीक है, ओ पी। तो इस प्रकार ये गलत है, एम एन पी ओ नहीं होगा, एम ओ एन पी होना चाहिए। अगला सवाल देखिएगा, उस संख्या का चयन करें जो निम्न श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। तो पाँच के बाद दस, सत्रह, छब्बीस, ये कर क्या रहा है एक्चुअल में आप देखेंगे तो स्क्वायर का एक ऐड हो रहा है, दो का स्क्वायर किया तो चार के साथ एक ऐड पाँच, फिर दो का स्क्वायर तीन का स्क्वायर किया नौ के साथ एक ऐड दस, चार का स्क्वायर कितना सोलह के साथ एक ऐड किया सत्रह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस के एक साथ छब्बीस, पाँच के बाद दो तीन चार पाँच छः, छः का स्कोर कितना छत्तीस, एक ऐड करेंगे सैंतीस। ये इसका सही लॉजिक है। अगला सवाल कथन निष्कर्ष देखिएगा, कथन क्या कह रहा है, सभी गुलाब लाल हैं, ठीक है, सभी गुलाब लाल हैं, ये आपका गुलाब हो गया, टोटल गुलाब ये हैं, ये पूरे के पूरे लाल हैं, ठीक है, ये लाल है, ये पूरे के पूरे लाल के अंदर आ जाएंगे। एक निष्कर्ष आ रहा है सभी लाल गुलाब है, सभी लाल गुलाब कहाँ, ये लाल बचे हुए गुलाब तो ये इतने ही है, सभी गुलाब लाल है लेकिन सभी लाल गुलाब नहीं, तो सेकंड तो निष्कर्ष गलत है। अब देखिएगा कुछ लाल पेंट हैं, अब कुछ लाल रंग हैं और सभी रंग पेंट हैं, इन दोनों को आपस में रिलेट कीजिएगा। कुछ लाल रंग है, ठीक है, सभी नहीं है, कुछ, ये आप मान लेता हूँ लाल है, ये रंग है, तो कुछ लाल रंग है और कह सकते हो कुछ रंग लाल है, सभी रंग पेंट है, ये पूरे के पूरे रंग क्या है, पेंट है, सभी रंग पेंट हैं, तो कुछ लाल पेंट है, कुछ लाल बिल्कुल पेंट है, ये सभी रंग जब पेंट है तो कुछ लाल पेंट हो जाएंगे ऑटोमेटिक, ये कुछ लाल है और ये पेंट भी हो रहे हैं, तो कुछ लाल पेंट ज़रूर है। निष्कर्ष ए आप सही निकाल सकते हो, ये दोनों को कुछ लाल रंग है और सभी रंग, अब देखिए कुछ लाल क्या है, रंग है और सभी रंग पेंट है, तो रंग ऑटोमेटिक सारे के सारे पेंट हो गए तो कुछ लाल पेंट ऑटोमेटिक हो जाएगा, कुछ लाल पेंट हो जाएगा, डायरेक्टली आपको बनाना ही नहीं है वेन डायग्राम। दिए गए विकल्पों में से ये सेम क्वेश्चन मार्क वाला है सवाल, क्या पढ़े सिक्सटी नाइन पचपन ट्वेंटी सिक्स तेरह हो रहा है, इसमें क्या लॉजिक लगा रहा है वो देखिएगा, लॉजिक देखना आपको, पॉज करके देखिएगा आप, मैं बता देता हूँ बाकी। तो इसमें क्या कर रहा है ये कि छः और नौ को मैं गुणा करूं तो कितना आता है, चौवन आता है, लेकिन आगे वाला आ रहा पचपन, यानी एक प्लस हो रहा, कोई दिक्कत नहीं। पाँच और पाँच का गुणा करते तो आ कितना रहा पच्चीस, लेकिन नेक्स्ट वाला एक ऐड होके हो रहा है छब्बीस हो रहा है। अब दो और छः का गुणा करता हूँ होना कितना चाहिए बारह, नेक्स्ट आपके तेरह, एक ज़्यादा लेना है। अब एक और तीन का गुणा करेंगे आपके होगा तो चार, लेकिन आपको क्या एक ज़्यादा लेना है, सॉरी दो एक और तीन का है ना, तीन ही होगा गुणा करने पर, एक ज़्यादा लेना तो वो चार हो जाएगा। I hope ये समझ में आ गया, बिल्कुल ईजी है, नहीं इजी तो नहीं रहेगा, आपको एग्जाम के वक्त इस टाइप से आप माइंड नहीं लगा सकते हो अपना। छः और नौ का गुणा कर रहे हो, चौवन के साथ एक ऐड किया तब नेक्स्ट संख्या आई पाँच, जो भी आपको दे रखा उनके लेट संख्याओं को गुणा कीजिए, पाँच और पाँच का गुणा करेंगे पच्चीस, एक ज़्यादा हो रहा, दो और छः का गुणा करेंगे बारह, एक ज़्यादा, एक और तीन का गुणा करेंगे तीन, एक ज़्यादा लेकर आंसर करना तो चार हो जाएगा नेक्स्ट संख्या।
फिर अगला सवाल है, एक पंक्ति में दीप्ति और मोहन का स्थान क्रमशः बाईं ओर से चौदहवां और दाईं ओर से नौवां है, तो ये आपका स्थान वाला हो जाएगा। एक पंक्ति में दीप्ति और मोहन का स्थान, तो ये एक पूरी रो है, ठीक है। दीप्ति और मोहन का स्थान क्रमशः, देखिए ये लेफ्ट साइड है, लेफ्ट साइड को आप बोलते हैं बाईं ओर, ये आपकी राइट साइड है जिसे आप बोलते हो दाईं ओर, ठीक है। अब देखिएगा सवाल बोल रहा है दीप्ति और मोहन का स्थान क्रमशः बाईं ओर से चौदहवां, दीप्ति का सबसे पहले होगा बाईं ओर से चौदहवां, यानी दीप्ति यहाँ कहीं है चौदहवें स्थान पर, ये बाईं ओर से है तो इस साइड से दीप्ति है चौदहवें स्थान पर। और नौवां स्थान किनका है दाईं ओर से, वो है मोहन का, दाईं ओर से नौवां इस साइड कहीं मोहन विराजमान है, ये आपके दीप्ति थी, दीप्ति ये है मोहन है जो नाइन्थ पोजीशन पर है मोहन, ठीक है, ये मोहन है इस साइड से जो दाईं ओर से नौवें स्थान पर है, बाईं ओर से चौदहवें पर दीप्ति है, ये क्रमशः है। यदि वे आपस में अपने स्थान बदल लेते हैं, हो क्या रहा है, मोहन आ रहा है इस साइड और दीप्ति आ रही है इस साइड, आपस में स्थान बदला तो उस केस में क्या हुआ, ये साइड स्थान चेंज हुआ, आपस में स्थान बदल लेते हैं तो मोहन दाईं ओर से इक्कीसवां, अब मोहन है ये दाईं ओर से राइट साइड से इक्कीसवां, तो मोहन बता रहा है कि इस साइड से अब वो इक्कीसवें स्थान पर हैं और बा, अब बाईं ओर से दीप्ति का स्थान और पंक्ति में कुल व्यक्ति, अब ये इस साइड से इक्कीसवें स्थान पर है, पहले जो इस वाला व्यक्ति जो भी था वो चौदहवें स्थान पर था, तो ये स्थान इस साइड से चौदहवां, इस साइड से इक्कीसवां, पंक्ति में व्यक्ति कितने हो गए, चौदह प्लस इक्कीस माइनस वन करते हो आप, क्योंकि दो बार तो ऐड नहीं करेंगे जो इस साइड वाला होगा। इस साइड से चौदह है, इस साइड से इक्कीस है, तो पंक्ति में टोटल कितने हो गए, चौदह प्लस इक्कीस माइनस वन करेंगे आप, तो ये आपके हो जाएगा टोटल पंक्ति में चौंतीस हो जाएगी। तो चौंतीस तो पंक्ति में टोटल है, इस साइड से चौदह, फिर आपने ऐड किया इक्कीस में, दोनों को एक बार एक बार ही ऐड करना, तो एक माइनस मैंने कर दिया, चौंतीस हो गई। पंक्ति में टोटल चौंतीस यहाँ से आपको आ रहा है, पंक्ति में कुल, पंक्ति में कुल वाला ये लास्ट वाले चौंतीस ही है, तो आप डायरेक्टली इसको ऑप्शन करेंगे। लेकिन मैं बता भी देता हूँ सेकंड जो पूछा है, बाईं ओर से दीप्ति का स्थान, बाईं ओर इस साइड से अब दीप्ति जो वर्तमान में ये वाली पोजिशन पर है, बाईं ओर से कौन से स्थान पर है, जो टोटल पंक्ति में यदि चौंतीस व्यक्ति हैं, दीप्ति इस साइड से नाइन्थ स्थान पर है, तो आप क्या करते हो, ये आप चौंतीस माइनस नौ प्लस वन करेंगे, तो चौंतीस माइनस नौ प्लस वन करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स आपके आ जाएगा, क्योंकि ये टोटल पंक्ति में चौंतीस है, इस साइड से नाइन्थ स्थान पर है, तो इस साइड से वो कौन से स्थान पर होगी, सेम कंडीशन है, तो प्लस यहाँ पर एक ज़्यादा करने पड़ेगा, दोबारा दोनों को काउंट कर रहे हैं, तो नौ चौंतीस माइनस नौ प्लस वन करेंगे तो ये छब्बीसवें स्थान पर है। इस टाइप से आप इसको निकाल सकते थे। फिर अगला और रीजनिंग का एक टफ सवाल कह सकते हो, टफ तो नहीं, नाइन्टी सेवन, एट्टी सिक्स, एक सौ एक, एट्टी नाइन, एक सौ सात, ये ज़्यादा टफ नहीं रहेगा। इसमें क्या कर रहे हैं, आ, ये 97 में से कितने माइनस, कितने माइनस की, तो 86 आ गए आपके, तो आप कहेंगे ये कुछ 11 माइनस किए, 11 क्या किए हैं, माइनस किए हैं। अब 101, 86 में कितने जोड़े तो 101, 86 में एक सौ एक आ रहा है ना, हाँ ये आपके पंद्रह ऐड किया इन्होंने, कितना पंद्रह ऐड किया है, यहाँ पर पंद्रह ऐड है। अब एक सौ एक में से कितने माइनस किए तो एट्टी नाइन आ गए, एक सौ एक में से माइनस किए इन्होंने बारह, तो ये माइनस बारह। इसी क्रम में ये कितना ऐड करेंगे, एक सौ सात आ जाए तो एक सौ सात माइनस आप एट्टी नाइन एक तरीके से करेंगे तो अट्ठारह ऐड किया इन्होंने, ठीक है, अट्ठारह ऐड किया है। इसी प्रकार नेक्स्ट क्रम में क्या होना चाहिए, माइनस ग्यारह हुआ है, ठीक है, फिर माइनस बारह हुआ है, अब नेक्स्ट माइनस कितना होगा तेरह। अब एक सौ सात माइनस आप तेरह करेंगे तो आपका आंसर आएगा नाइन्टी फोर। नाइन्टी फोर इसमें ही है और किसी में नहीं, डायरेक्ट टिक कर सकते हो। नेक्स्ट आपको देखने की ज़रूरत नहीं। नेक्स्ट क्या देखना है यहाँ पर कि नेक्स्ट में आपको करना है प्लस पंद्रह, ठीक है, प्लस अट्ठारह, इसी प्रकार आपको करना है प्लस इक्कीस करना है। तो यहाँ पर नाइन्टी फोर प्लस इक्कीस आप कर दीजिएगा, ये आ जाएगा एक सौ पंद्रह, ये वाला ऑप्शन दो करेक्ट है। अगला सवाल देखिएगा, ये आपके क्यूब वाला हो गया, घन वाला, इसमें जूम कर देता हूँ। पूछा है ब्लैक के सामने क्या लिखा है, तो आपको इस क्यूब वाले में देखना क्या होता है, कॉमन देखिएगा जो भी दे रहे हो। सबसे पहले ब्लैक वाला देख लीजिएगा ना, ब्लैक कहाँ पर दिख रहा है, ये आपका ब्लैक है। और आपको कॉमन किस में दिख रहा है, इस वाले में ब्लू है, येलो है, और ब्लू येलो ब्लैक ब्लू ये वाला, ठीक है। अब इसको आप क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे, इन दोनों को मैं ले रहा हूँ। ब्लू के बाद क्या आ रहा है, पर्पल आ रहा है, पर्पल के बाद ऑरेंज आ रहा है, फिर ये इसी रोटेशन रहेगा। तो ब्लू आ गया, ब्लू के बाद आ रहा है पर्पल, पर्पल के बाद आ रहा है ऑरेंज, तो ऑरेंज आ गया। इसी प्रकार ये नीचे है ब्लू, इस प्रकार आप रोटेट इसको भी करेंगे घड़ी की दिशा में, तो ब्लू, ब्लू के बाद क्या आ रहा है, येलो, येलो आ रहा है, येलो के बाद ब्लैक आ रहा है, ठीक है। अब देखिए ब्लू के सामने कोई दिक्कत नहीं, पर्पल के सामने येलो है, ऑरेंज के सामने क्या है, ब्लैक। आपको ब्लैक के सामने पूछा, ब्लैक लिखा, उसके सामने क्या है, ऑरेंज है, तो ऑरेंज आपका आंसर हो जाएगा। ऑरेंज देख लीजिएगा, ये ऑप्शन तीन करेंगे। अंतिम सवाल देखिएगा, ये भी एक रो वाला, ये जो बैठे हुए हैं, देखिए पांच लड़कियां बीना, लीला, मीना, रीना, टीना है, सभी का नाम देखिएगा। कोई खेल खेल रही हैं, वे उत्तर की ओर मुख करके एक पंक्ति में बैठी हुई हैं, यानी ये आपका रो है, इस साइड इनका मुंह किया हुआ है और एक रो में ये बैठी हुई है एक पंक्ति में उत्तर की साइड में मुंह करके। अब देखिएगा मीना पश्चिमी छोर पर बैठी है, मीना क्या है, ये उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, मीना है वो पश्चिमी छोर पर बैठी है, तो ये एम है, मीना इस साइड बैठ चुकी है, पश्चिमी छोर पर बैठी है। और टीना पूर्वी छोर पर, इस साइड तो आ गई टीना, इस साइड आ गई मीना, टीना पूर्वी छोर पर बैठी है। लीना और रीना एक दूसरे के बगल में है, लीना और रीना जो भी है मैं मान लेता हूँ इसको बाद में, लेकिन ये बगल में पास पास है। लीना और रीना है, ये लीना है, ये रीना, ये आपस में पास पास में बैठी हैं, एक दूसरे बगल में बैठी है। बीना लीना के दाईं ओर, एक बीना है वो लीना के दाईं बाईं ओर यानी लेफ्ट साइड में बीना है, लीना के बाईं ओर, तो ये बीना हो सकती है। लीना के तो ये लेफ्ट साइड में बैठी हुई क्योंकि लीना का मुंह उत्तर साइड में है ना, ध्यान रखिए इन सभी का उत्तर साइड में है। तो बीना है वो लीना के बाईं ओर, लीना के बाईं ओर बिल्कुल सही है। और मीना के दाईं ओर, मीना के दाईं ओर देख रहे हो, मीना के दाईं ओर है बीना, बिल्कुल सही है। पूर्व छोर से दूसरे स्थान पर कौन बैठा है? पांच लड़कियां आ गई है ना, हाँ। पूर्व छोर से दूसरे स्थान पर, पूर्व छोर पर टीना है, टीना से दूसरे स्थान पर ये आर का मतलब रीना बैठी हुई है। ये आपके हो गए टोटल सौ सवाल जो आपके प्रथम पारी में एग्जाम हुआ था। तो ये 28 दिसंबर 1st shift में पूछे गए टोटल 100 सवाल, जिसमें रीजनिंग के 30, जीके के 30, सॉरी जीके के 40 और मैथ के 30 सवाल का एग्जैक्ट सॉल्यूशन मैंने ट्रिक सहित बता दिया है। देखिए आप कहेंगे एक घंटे का आपको समय 90 मिनट का मिलता है और एक तीस में आपका पूरा वीडियो कंप्लीट हो चुका है। बाकी वीडियो को समझाने में टाइम लगता है। I hope आपको सारे सवाल समझ में आए। यदि समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिए ताकि मेरे को मोटिवेशन मिले। मैं आपको और भी इस टाइप से सारी शिफ्ट का सॉल्यूशन कराने की कोशिश करूंगा। तो चैनल को जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में। पीडीएफ फाइल आपको जल्द ही ऑल 133 शिफ्ट की जो ऑफिशियल पीडीएफ फाइल वो टेलीग्राम पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मैं मिलता हूँ ऐसे किसी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ में। बाकी आप यदि toptrendinggk.in website पर विजिट करते हो तो जो भी आपको प्रीवियस एग्जाम में जीके के सवाल एसएससी रेलवे के पूछे गए हैं एक्स्ट्रा फैक्ट सहित वो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मिलते हैं ऐसे ही नए शिफ्ट के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।